मैं आज के इस कारिक्रम में जो उपस्थित हैं उन सभी का आभार व्यक्त करता हूँ विशेश रूप से हमारी राज्य प्रभारी बहन पुश्पांजली जी का हमारे मंडल प्रभारी श्री तरून भाई का और हमारे इस पतंजली योग समीती के संरक्षक श्री राम सिंग जी का विशेश आभार व्यक्त करता हूँ श्री विवेक नराइन जी का जो यहां के महापौर है श्री राधारमंदास जी का विशेश आभारी हूँ आरपी शर्मा, राजेश भाई, राजीब भाई, शुश्री पार्थार्थी बहन, श्री राम प्रकाश जी और श्री मती सुमन अगरवाल सबका अभार व्यक्त करता हूँ जिनोंने इस कारिकरम के आयोजन, सहियोजन में भूमी का निभाई है और मुझे आपके सामने प्रस्तुत होने का मौका दिया है इसके अलावा भी जिनका नाम नहीं ले पाया, ऐसे सभी कारिकरता भारस वाजमान के पदादिकारी, पतंजली पीठ के पदादिकारी जिनोंने इस आयोजन में प्रत्थम नगर में आया हूँ, मुझे बहुत आनंद की अनुभूती है और आनंद की अनुभूती का सबसे बड़ा कारण ये है कि हमारे देश के जो आजादी की लडाई के प्रतम पंक्ती के शहीदों में जिनकी गिंती होती है महरानी जहासी लक्षुए बाई उनकी कर्म भूमी पर मैं आया हूँ इसका मुझे बहुत आनंद है और आते ही मुझे एक सुखत समाचार आपके महाफोर जी का मिला कि यहाँ एक जोती जलाने का काम पिछले वर्ष शुरू हुआ है उनकी समाधी पर हमारे प्रतम स्वाधी निता संग्राम के 150 वर्ष पूरे हुए पिछले साल उस निमित्य से यहाँ पर जोती जलाने का काम जो अखंड जोती है वो प्रजुलित करने का काम हुआ है यह बहुत आनंद और सुख की बात है इस देश के शहीदों की जहां समाधियां है वहां पर सभी जगे ऐसा होना ही चाहिए यह तो एक सामन निसी बात है लेकिन हम आजदी के 62 साल के बाद कुछ-कुछ शहीदों को याद कर पाएं और यह काम कर पाएं तो यह हम अपने ही पाप को कुछ कम करेंगे ऐसा मुझे लगता है कि यह तो काम 1947 में ही होना चाहिए आजदी मिलते ही यह काम होना चाहिए क्योंकि जिन्होंने आजदी दिलाई है अगर उनके प्रतिहम सम्मान नहीं कर सकते क्रतगिता ग्यापित नहीं कर सकते तो हम से ज़्यादा क्रतगन और कौन हो सकता है तो यह आनंग का समाचार मुझे मिला इसके लिए मैं महापौर जी को बधाई देता हूँ उनकी पूरी टीम को बधाई देता हूँ इनों ने ये काम करने में सक्रिय सहयोग दिया होगा भारत स्वाविमान नाम का एक अभ्यान शुरू हुआ है पिछले जनवरी पाँच से दोहजार नौ में ये अभ्यान संपूर भारत देश में शुरू हुआ है परमपूजिनिय स्वामी रामदेव जी इसके अध्यक्ष है आचारे बालकरशन जी इसके महामंत्री है मुझे परमपूजिनिय स्वामे जी ने राष्ट्रिय सचिव की जिम्मेदारी दे रखी है इसके अलावा इस अभ्यान में 680 जिलों के जिला प्रभारी है 31 राज्यों के राज्य प्रभारी है और सारे देश में करीब 2,40,000 योग सिक्षक है जो इस अभ्यान के साथ तन्मंधन से लगे हुए है हमारी ऐसी कोशिश है कि जन्वरी 2010 तक इस अभ्यान में लगबग 11,00,000 लोग पूरे देश में सक्रिय सहबागी हो जाएंगे और अगले वर्ष से परम पूजनिय स्वामी जी खुद एक एक जिले के प्रभास पर निकलने की तैयारी में है तो हमारा नुमान है कि स्वामी जी का जो जिलेओं का प्रभास होगा और अगर वो दो साल चल गया तो सारे देश के करीब पांच करूर लोग इस अभ्यान से प्रत्यक्ष रूप से जुड़ जाएंगे उसके बाद हम कुछ काम करना चाहते है एक बार हमारा संगठन खड़ा हो जाए हमारी शक्ती हो जाए तो हम कुछ काम करना चाहते हैं और वो काम क्या करना चाहते हैं अगर एक वाक्य मैं कहूं तो शहीदों के अधूरे सपनों को हम पूरा करना चाहते हैं इसी के लिए हमने ये भारत स्वाविमान अभयान बनाया है हमारे देश के करांतिवीरों के हमारे देश के शहीदों के हमारे देश के महापुरशों के जो सपने है भारत के बारे में ऐसा भारत होना चाहिए ऐसा भारत होना चाहिए वही हम पूरा करना चाहते हैं होना तो यह चाहिए था कि यह सारे सपने सारे आदर्श जो करांतिकारियों ने देखे शहीदों ने देखे वो आजादी मिलते ही पूरे होते लेकिन नहीं हो पाए है उसके कुछ गंभीर कारण है उन कारणों की जाँच पड़ताल करके उनका कोई समाधान निकालने की प्रयास में हम सब लोग है मुझे यह कहते हुए बहुत अफसोस है बहुत दुख है कि हमारे देश की आजादी बहुत कीमती है बहुत मूल लिवान है हमारी आजादी का मूल हमारी आजादी की कीमत अगर आप जानना चाहें तो दो तीन जानकारियों से आप उसको अंदाजा लगा सकते हैं पहली जानकर ये कि महरानी जहासी लक्षमी भाई का जो बलिदान हुआ बगत सिंग, उदम सिंग, चंदर शेकर जैसे करान्तिकारियों के जो बलिदान हुए नाना सहब, पेश्वा, तांतिया, टोपे के जो बलिदान हुए ऐसे बलिदान हमारे देश में साथ लाख बत्तीस हजार साथ सो अस्सी हुए एक दो बलिदान के बाद आजादी नहीं आए अंग्रेजी सरकार के जो रिकॉर्ड्स हैं अंग्रेजी सरकार के जो दस्तावेज हैं और जो दस्तावेज ब्रिटिश पार्लेमेंट में रखे हुए हैं जो अभी तक भारत भी नहीं लाए गए हैं क्योंकि भारत सरकार को उसमें कोई रुची नहीं है लाने में कोई रस नहीं है मुझे तो ये भी कहते हुए बहुत अफसोस होता है कि भारत के जिन करांतिकारियों को लंदन में फांसी दी गई थी उनके death certificate और death warrant अभी तक भारत नहीं पहुँचे आज़ादी के 62 साल 63 साल शुरू है जिन शहीदों को लंदन में फांसी दी गई ऐसे बहुत शहीद है लंदन की जेलों में उनके death warrant पड़े हुए है death certificate पड़े हुए है कई शहीदों की अस्थियां वहाँ जेलों में रखे हुए है वो अभी तक हमारे देश में नहीं आई है यह हमारे देश के आजदी के बाद के जो नेता हैं शाशक हैं उनका असली परिचा देने के लिए काफी है कि वो कैसे वेक्ति तो जो काम शहीदों के आज़ादी के सपने के साथ जुड़ा हुआ है वो काम अधूरा है वो हमें पूरा करना है इसी के लिए बारत स्वाविमान अविहान बना है हमारे शहीदों की जो शहादत है मैंने बताया 7,32,780 करांतिकारी इस देश की आज़ादी के लिए अंग्रेजों की गोलियों के शिकार हुए या फांसी पे चड़ा दिये गए ये संख्या उन करांतिकारियों की है इसके अलावा अंग्रेजों ने हमारे देश के साधरन नाग्रिकों के उपर जो अत्याचार किये और उनमें जो लोग मारे गए मैं उनको भी किसी करांतिकारी से कम नहीं मानता वो संख्या साड़े चार करोड है एक ही उधारन से बताता हूँ आप ग्वालियर में रहते हैं ग्वालियर के नजदीक में एक बड़ा नगर है उसका नाम है कानपूर कानपूर के पास एक छोटा सा इस्थान है बिठूर बिठूर वो इस्थान है जहां 1857 क का प्रथम स्वाधिनता संग्राम तैयारी करने के लिए बैठके हुई हैं नाना साब पेश्वा तात्या टोपे जहांसी रानी लक्ष्वी भाई नाना फड़नवीस इन क्रांतिकारियों ने मिलकर जो योजनाय बनाई सबसे पहले वो बिठूर से बने और अंग्रेजों को ब बिठूर पर हमला किया था ये 1857 के बाद की घटना है उस समय बिठूर में 24,000 लोग रहते थे 24,000 लोगों को अंग्रेजों ने मौत के घाट उतार दिया तीन महिने के बच्चे से लेकर 90 साल के बुजर्ग किसी को नहीं छोड़ा था अंग्रेजों और जिन लोगों को अंग्रेजों ने मार डाला उनको बाद में नीम के पेडों से, पीपल के पेडों से, बरगत के पेडों से फासी लटका कर चोड़ दिया था ताकि आने जाने वाले लोग देखें और उनमें दहशत पैदा हो आतंक पैदा हो कि अंग्रेजी सरकार का विरोध करने का अन्ज और नगर थे जिन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ बगावत की थी और अंग्रेजों ने पूरी ताकत से उनको कुचल दिया था अत्याचार की सारी सीमाएं उन्होंने तो लगबग साड़े चार करोड भरतवाशी इस तरह से अंग्रेजों के अत्याचार का शिकार होके शही प्रादत को भी नमन है जिन क्रांतेकारियों को अंग्रेजों ने फासी पर चड़ाया उन को तो हम नमन करते ही हैं। इसी तरह से लेटिन अमेरिका के बहुत सारे देश गुलाम हुए अलग अलग समय पर जापान गुलाम हुआ है अंग्रेजों का चीन कुछ दिनों तक अंग्रेजों का गुलाम रहा है। किसी भी देश में अफरीका की आजादी का इतिहास हम पढ़ते हैं पता चलता है थोड़े से लोगों ने अफरीका की आजादी हासिल कर ले अलजीरिया की आजादी बहुत कम लोगों ने हासिल कर ले रोडेशिया एथियोपिया सोमालिया इन सब देशों की आजादी थोड़ से लोगों ने अपने देश को आज़ात करा लिया ये भारत अकेला देश है डुनीया के पचास देशों में जहां की आज़ादी लाने में हमें साड़े चार करूर से जाधा लोगों के बलेदान देने पड़े हमने तो अभी इस पर कोई काम नहीं किया है कि ये साड़े चार करोड लोगों के नाम क्या है उसकी कोई सूची अभी तक भारत सरकार ने तयार नहीं कि ये तो अंग्रेजी सरकार के जो रिकॉर्ड्स हैं दस्तावेज हैं जो ब्रिटिश पार्लेमेंट हाउस ओफ कॉमन्स में पढ़े हैं उन में से निकाल कर लाई गई चोटी चोटी बाते हैं जिससे हम को पता चलता है तो बहुत कीमती है आजादी बहुत बड़ी कीमत हमने चुकाई है इस देश की आजादी इस देश की आजादी की कीमत क्या है अगर आप जानना चाहें तो उन शहीदों के, महापुरुषों के, करांतिकारिओं के, परिवारों से पूछे जिन्नों ने कुछ न कुछ बलिदान किया है इस देश की आजाद वो बताइंगे कि करांती की कीमत क्या है महराश्र नाम का एक राज्य है, पुणे नाम का एक शहर है वहाँ पर एक ही परिवार, चाफेकर परिवार के तीन नौजवानों को फासी हुई थी एक ही परिवार में तीन बेटे थे, तीनों फासी पर चड़ गए चाफेकर बंदों के परिवार में जाकर आप पूछेंगे तो वो बताएंगे आज़ादी की कीमत क्या है सुतंतरता की कीमत क्या है तात्या टोपे के परिवार में अगर आप जाकर पूछेंगे तो वो बताएंगे आज़ादी की कीमत क्या है बगत सिंग के परिवार में जाकर पूछेंगे तो अंदाजा लगेगा आज़ादी की कीमत क्या है हमारे जैसे लोगों ने कम से कम मैं अपनी बात कह सकता हूँ जिनों ने कुछ नहीं खोया इस तेश की आजादी के लड़ाई में जिनों ने कुछ नहीं खोया इस तेश के स्वाधिनता संग्राम में उनको आजादी की वास्तविक कीमत का अंदाजा नहीं है क्योंकि दिल में उतना दर्द होना चाहिए जजबा होना चाहिए उसको समझने का बहुत कीमती है ये आज़ादी जो भी आई है लेकिन दुख उससे भी बड़ा ये है कि ये जो आज़ादी आई वो शहीदों के सपनों के अनुरूप नहीं आई हमारे करांतिकारियों के जो सपने थे उसके अनुरूप ये आज़ादी तो नहीं है सबसे बड़ा सपना ये था कि आज़ादी के पहले भारत जितना बड़ा था आजादी के बाद भी भारत उतना ही बड़ा होना चाहिए भौगौलिक रूप से माने भारत की सीमाएं जहां तक लगती थी आजादी के पहले आजादी के बाद के भारत की सीमाएं भी उतनी ही होनी चाहिए थी आपको मालू मैं आजादी के पहले का भारत अफगानिस्तान तक फैला हुआ था आजादी के पहले का भारत इस समय के भारत से बहुत बड़ा भारत था लेकिन आजादी मिलते ही भारत के टुकड़े हुए और इस देश की आजादी खंडित हो गई हमारे किसी भी शहीद ने ये सपने में नहीं सोचा था कि आजादी मिलते ही देश का खंड-खंड बटवारा होगा देश को तोड़ना पड़ेगा मुझे वो दिन याद आपको कराना है 1905 में अंग्रेजों ने इस देश में एक बहुत बड़ा खेल खेला था अंग्रेजों का एक अधिकारी इस देश में हुआ कर्जन कर्जन ने बंगाल का बटवारा कर दिया था उस जमाने का जो बंगाल था वो आज के जमाने से बहुत बड़ा था अभी का हमारा जो पश्चिम बंगाल है वो पूरा का पूरा अभी का हमारा जो बिहार है अभी का हमारा जो उडीसा है जारखंड है इतना बड़ा इलाका था बंगाल का और भारत के उपर के जो छोटे छोटे साथ प्रदेश हैं आसाम, नागलेंड, मिजोरम, मनीपोर, तरपुरा वगरा वगरा इनको मिलाकर पूरा बंगाल था उस बंगाल को अंग्रेजों ने दो टुकडों में बाटा, पूर्वी बंगाल और पश्चमी बंगाल, और ये बटवारा हिंदू और मुसल्मान के आधार पर हुआ, पूर्वी बंगाल अंग्रेजों ने मुसल्मानों को दे दिया पश्वी बंगाल हिंदुओं को दे दिया ये करजन नाम की एक अधिकारी ने 1905 में किया था माने संपरदाय के आधार पर भारत बटे संपरदाय के आधार पर इस देश के राज्यों का बटवारा हो वो अंग्रेजों ने शुरू किया था 1905 से लेकिन हमारे क्रांतिवीरों की ताकत उनका पराक्रम उनका होसला उनकी दूर द्रश्टी वो इतनी काविले तारीफ है कि अंग्रेजों की इस चाल को उनोंने नाकाम कर दिया जैसे अंग्रेजों ने उननी सो पांच में ये बटवारा किया हिंदू मुसल्मान के आधार पर लाला लाजपत्राय, विपिन चंदरपाल, लोकमानि बाल गंगाधर तिलक ऐसे हिंदुस्तान के सारे क्रांतिकारी एक साथ एक मंच पर इकठे हो गए और अंग्रेजों के संपरदाय के आधार पर बटवारे का पूरी ताकत से विरोध किया और विरोध भी ऐसे किया कि अंग्रेजों को सरंडर करना पड़ा इन क्रांतिवीरों ने अंग्रेजों को जवाब देने के लिए एक स्वदेशी आंदोलन शुरू किया और इन क्रांतिवीरों का ये कहना था कि अंग्रेजों की ताकत और हैसियत इस देश में जो बढ़ी वो उनके व्यापार से बढ़ी उनका माल हमने खरीदा उनको पैसा मिला उस पैसे से उनको ताकत मिले तो इन क्रांतिकारियों का कहना था कि ये ताकत इनकी छीन लो इनका माल विकवाना इस देश में बंद करा दो और अंग्रेजों को जब पैसे नहीं मिलेंगे इस देश भारत से तो कमजोर पड़ेंगे, कमजोर पड़ेंगे, तब ये हमारी बात को मानेंगे, सुनेंगे सारे देश में स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ 1905 से 1911, 6 साल में स्वदेशी आंदोलन में 1 करोड 24 लाख से जादा कारिकरता एकठे हुए और ये उस समय के भारत की कहानी है जब भारत की कुल जनसंख्या मुश्किल से 22 करोड के असपास थी और इन करांतिकारियों ने इन नौजवानों ने अंग्रेजी सरकार को ऐसा मजबूर किया कि 1911 में जाकर अंग्रेजी सरकार को बंगाल का बटवारा वापस लेना पड़ा ये अंग्रेजों के इतिहास में पहली और आखरी घटना थी कि अंग्रेजों ने जब कोई काम किया कानून बना दिया Division of Bengal Act उस कानून को British Parliament में रद्द करना पड़ा और बंगाल का बटवारा खतम करना पड़ा हिंदू और मुसल्मान के आधार पर देश को बाटने की जो साजिश उन्होंने की थी उसमें अंग्रेज पूरी तरह से असफल रहे और हमारे क्रांतिकारी सफल रहे सार्थक रहे मुझे अफसोस इस बात का है कि जिस बटवारे को हमने 1905 में खतम करा दिया हिंदू मुसल्मान के आधार पर जिस बंगाल को फिर से एक करा दिया इस देश के हिंदू मुसल्मानों ने मिलकर उसी देश का बटवारा 1947 में हम रोक नहीं पाए और वही बटवारा हिंदू और मुसल्मान के आधार पर फिर हुआ पहले बंगाल का हुआ था बाद में पूरे देश का हो गया आप पूछेंगे जी क्या कारण था क्या क्रांतिकारियों के जोश में कमी आई क्या उनका उत्साह खतम हो गया उनके पराक्रम में कोई कमी आई ऐसा क्या हो गया कि 1905 से 1911 में हम अंग्रेजों की चाल को नाकाम करें और 1947 में अंग्रेजों की वही चाल कामियाब हो जाए उसका एक ही कारण था कि 1905 के जो क्रांतिकारी इस देश के लिए लड़ रहे थे उनके मन में सत्ता और सिंगहसन का कोई लोब नहीं था कोई लालच नहीं था उनको न सत्ता चाहिए थी ना सिंगहसन चाहिए था इस देश के वो तो लड़ रहे थे किसी आदर्श की पूर्थी के लिए किसी उद्देश की पूर्थी के और आदर्श और उद्देश ये था कि भारत देश अखंड रहे ये तूटे नहीं किसी भी इस तर पर ये देश का बटवारा ना हो तो आदर्श और उद्देश ये जब उँचे होते हैं तो इश्वर भी उसमें मदद करता है शायद इश्वर ने हमारी मदद की शहीदों के आदर्श बहुत पवित्र थे बहुत उँचे थे और 1905 का बटवारा टालने में हम सफल रहे लेकिन 1947 तक आते आते इस देश में महापुरुशों के चहरे बदल चुके थे 1947 तक आते आते कई महापुरुशों के मन में सत्ता और कुर्सी और सिंगासन का लोब जग गया था कई महापुरुशों के मन में ये तैव हो गया था कि मुझे देश का प्रधान मंत्री बनना है या उसे देश का प्रधान मंत्री बनना ये सत्ता और सिंगासन का लोब जब चढ़ा तो भारत के बटवारे को हम रोक न सके एक ही देश में दो-दो लोगों ने जब दावेदारी ठोक दी कि मैं भी प्रधान मंत्री हो सकता हूँ उस प्रधान मंत्री पद के लालच ने इस देश को बटवारा करा दिया अनिता 1947 में भी ये देश बटता नहीं ये देश तूटता नहीं, खंड खंड रहता नहीं होता सत्तावर सिंगहसन का लालच आया उननीस सो से तालीस में अपने अपने तरीके से लोगों ने दावेदारी प्रस्तुत की और वो दावेदारी इतनी खतरनाक थी कि अंग्रेजों को समझ में आ गया कि जिनके मन में ये लोब है, अब उनको ही हम अपना इस्तेमाल करें कटपुतली की तरह से तो वो ही हमारे बटवारे को सुईकार करेंगे और वही हुआ है इस देश दो लोगों की प्रधानमंत्री पद की दावेदारी ने दो लोगों की प्रधानमंत्री पद की जिद ने इस देश के दो टुकड़े करा दे एक देश में दो प्रधानमंत्री हो नहीं सकते दो देश में दो प्रधानमंत्री हो सकते उस चक्कर में ये देश बटा नहीं तो बटता नहीं 1947 में भी नहीं बटता हमारे देश में यही हुआ जो गड़बडी का बीज डाल गया सूत्र पात कर गया 1947 के पहले के करांतिकारियों का सत्ता और सिंगहसन का लोब नहीं देश और आजादी के लिए सब कुछ कुर्बान ये सपना 1947 तक आते आते सत्ता और सिंगहसन महत्वण हो जाए और अपने को कुर्बान कर देने की और अपने को बलिदान करने की बात पीछे हट जाए तो देश बटता है और वो बट गया और वहीं से खंडन शुरू हो गया इस देश के विभाजन के बीज बोए फिर विभाजन हो गया अंग्रेजों ने तो एक बहुत बड़ी चाल खेली थी कि भारत और पाकिस्तान का ही बटवारा ना हो भारत के एक एक राज्य का अलग-अलग बटवारा हो जाए पांचसो पैंसट रियासतें थी हर रियासत को अंग्रेजों ने अधिकार दे दिया था कि आप चाहो तो भारत में मिलो चाहो तो पाकिस्तान में जाओ चाहो तो सुतंत्र हो जाओ तो बहुत सारी रियासतें ये सपना देख रही थी कि हम तो अलग देश बनाएंगे जम्मू कश्मीर उसमें से एक था, जुनागड उसमें से एक था, भोपाल उसमें से एक रियासत थी, हैदरबाद उसमें से एक रियासत थी ये तयार नहीं थे भारत में मिलने के लिए इनका सपना था कि हम अलग राश्ट बनाएंगे ये तो भगवान ने उस समय पर सरदार बल्लब भाई पटेल को प्रस्तुत किया इस देश के लिए और उन्होंने 565 राजा महराजाओं को किसी तरह से डरा कर धमका कर पुछकार कर प्रेम करके महबत करके भारत में विले करने के लिए मंजूर करा लिया वरना अंग्रेज तो बहुत खतरना खेल खेल रहे थे भारत को छोड़ते समय भारत के 565 टुकड़े हो जाएं ये उन्होंने खेल खेला सरदार पटेल नहीं होते तो भारत आज ऐसा नहीं होता जैसा हम देख पा रहे हैं सरदार पटेल लेकिन भारत के पाकिस्तान बनने से नहीं रोक पाए क्योंकि वहां उनकी बहुत सारी चीजें चल नहीं पाएं पाकिस्तान भी नहीं बटता अगर सारी कुछ सरदार पटेल की चली होती तो पाकिस्तान भी अलग नहीं होता अगर सब कुछ उनकी चली होती तो जहां तक उनकी चली और जहां तक उनकी सीमा थी करने की उन्होंने भारत के बहुत सारे हिस्सों को एक कर दे लेकिन उसके बाद की कहानी बहुत दर्दनाक है इस देश की और वो कहानी ने हमको मजबूर किया है कि हम भारत स्वाविमान जैसा अभियान चलाएं कहानी सीधी सी ये है कि आजादी आई हमारी सरकार बनी तो हमारी सरकार की प्राथमिक्ता क्या होनी चाहिए सीधी सी प्राथमिक्ता ये होनी चाहिए कि शहीदों ने जो कुर्बानी देकर आजादी लाई है उनके सपने क्या है उनको पूरा करने के लिए सरकार काम करें ये सबसे पहली पृत्मिकता हो नीचे हमारे शहीदों के सपने क्या है? छोटी छोटी से सपने हैं उनके बहुत बड़े नहींैं मैं कुछ शहीदों के बारे में आप से बात करना चाहता हूँ एक बड़े शहीद इस देश के अमर शहीद जिनको कहा जाता है भगत सिंग उन्होंने जेल में एक डाइरी लिखी अपने आप जानते हैं भगत सिंग को फांसी की सजा होई थी उनके दो आरोपों के आधार पर एक तो एक पुलिस अधिकारी सांडर्स को उन्होंने गोली से मार दिया था और दूसरा उन्होंने असेंबली में बम फेका था असेंबली माने हमारी आज की ये संसत जो चलती है दिल्ली में उस जमाने में इसको असेंबली कहा करते थे तो संसत में बम फेका था उस बम से कोई घायल नहीं हुआ था कोई मरा नहीं था बम में कोई छर्रे नहीं थे कोई गोला बारूद नहीं भरा हुआ था उसमें कुछ पर्चे भरे हुए थे कागज के और उन पर कुछ लिखा हुआ था क्या लिखा हुआ था ये लिखा हुआ था कि अंग्रेजों को भारत छोड़ देना चाहिए अंग्रेजों को भारत से चले जाना चाहिए ये लिखा हुआ था और दूसरी बात ये लिखी हुई थी कि अंग्रेजों के जाने के बाद इस देश में से अंग्रेजियत को भी भारत छोड़ देना चाहिए अंग्रेजों को भारत छोड़ना ही है उस परचे में इतनी जादा इसपश्टता से लिखा हुआ था कि अंग्रेजों को भारत छोड़ना ही है आज नहीं तो कल अगर आज अंग्रेज भारत से छोड़ते हैं तो उनकी कुछ इज़त बची रहेगी सारी दुनिया में नहीं तो कल हम उनसे भारत छोड़वा लेंगे तो सारी दुनिया उनको थूथू करेगे जब हम उनसे भारत छोड़वा लेंगे तो दुनिया में अंग्रेजों की बेज़ती और अपमान होगा और अंग्रेज आज अगर खुद छोड़कर चले जाएंगे तो उनका सम्मान होगा सारी दुनिया में ये इस पष्ट रूप से उस परचे पर लिखा हुआ था किसने तयार किया था वो परचा हमारे देश के जो अमर शहीद भगत सिंग इनके एक सहयोगी थे मनमत नात गुप तुनों ने वो परचा तयार किया था और वो परचा क्या था हिंदुस्तानी सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसियेशन नाम का एक संगठन बना था उस संगठन का घोशना पत्र था इस संगठन की नीप पड़ी थी उननीस सो चौवीस में बनारस में इसका पहला सम्मिलन हुआ था इस सम्मिलन की अध्यक्षता की थी पंडित राम प्रसाद बिस्मिलने और चूंकि उन्होंने अध्यक्षता की थी तो उनको जीवन भर के लिए संगठन का अध्यक्ष बना दिया गया महासचिव इसके बने थे पंडित चंद्र शेकर आजा कोशा अध्यक्ष बने थे मनमतनाद गुप्त फिर इसके प्रसार विभाग के मंत्री बने थे शचिंद्रनात लाहडी ऐसे करके क्रांतिकारियों ने ये संगठन खड़ा किया था इसका एक घोशना पत्र जारी हुआ था कि हम ये संगठन क्यों बना रहे हैं और उस घोशना पत्र का नाम दिया गया था दर रिवोल्यूशन मने करांति उसमें कुछ बिंदु तै किये गए थे और वो बिंदु शहीदों के सपनों को बताते हैं पहला बिंदु ये था कि अंग्रेज भारत छोड़ें दूसरा विंदु था कि अंग्रेजों के साथ अंग्रेजियत भी भारत छोड़ें अंग्रेजियत को उन्हों गया पूरा का पूरा तंत्र, ये भी भारत से जाना चाहिए, खाली अंग्रेज भारत छोड़ कर चले जाए, इतने से बात नहीं बनेगी, अंग्रेजों की नीतियां, अंग्रेजों के कानून, अंग्रेजों के नियम, अंग्रेजों की व्यवस्थाएं, अंग्रेजों का स्वदेशी तंत्र आना चाहिए, स्वराज जाना चाहिए, स्वतंत्र होना चाहिए स्वतंत्र शब्द पर जोर था उस गोशना पत्र में स्वतंत्र माने अपना तंत्र, स्वा माने अपना तंत्र माने व्यवस्था हमारी अपनी व्यवस्था होनी चाहिए हमारे अपने कानून होनी चाहिए ये सब कुछ रिवोल्यूशन में लिखा गया था और ये रिवोल्यूशन जारी हुआ 1924 में ये बहुत बड़ा गोशना पत्र है लेकिन इसका संग्शिप्त रूप शहीद आजम भगत सींग ने असेंबली में फेका था बम के साथ संग्शिप्त रूप और उन्होंने कहा था कि इस कारी के लिए अगर हमको अपना बलिदान देना है कुर्बानी देना है तो भी हमें मनजोर है तो अंग्रेजी कानून, अंग्रेजी व्यवस्ता, अंग्रेजी तंत्र सब खतम करना था ये हमारे देश के शहीदों का सपना था खाली अंग्रेजों को भगा देना है इतने से बात नहीं बनने वाली थी मात्मा गांदी ने तो आजादी के समय 1946 में ये बात कही थी बहुत इसपश्टता से किसी अंग्रेज पत्रकार ने जो लंदन से आया था गांदी जी का इंटर्व्यू लेने के लिए BBC का पत्रकार था उसने जब गांदी जी को ये पूछा कि आप क्या चाहते हैं तो उन्होंने इसपश्ट कहा कि अंग्रेज चाहें तो भारत में महमान बरके रह सकते लेकिन हमें अंग्रेजियत को इस देश से विदा करना है अंग्रेज चाहें तो इस देश में रहें महमान बनके जब तक उनकी इक्षा हो हम उनके महमान बनकर इस देश में रहने पर कोई पाबंदी नहीं लगाएंगे लेकिन अंग्रेजों ने जो तंत्र बना दिया है इस देश में गुलामी का जो कानून बना दिये हैं वो तो हमें नहीं चाहिए एक मिनट के लिए भी उसे तो हम खतम करेंगे इस देश अब आप जानते हैं महात्मा गांदी का रास्ता था अहिंसा वाला शहीद आजम भगत सिंग्ग का रास्ता था अहिंसा वाला दो अलग अलग रास्तों से चलने वाले करांतिकारी मैं इन दोनों को कैंची जैसा मानता हूँ कैंची होती है न उसमें दो फाले होते हैं दोनों ही काटते हैं एक हिंसा से और एक हिंसा से ये दोनों ही तरह के करांतिकारी भारत की आजादी की कैंची जैसे थे जो काटना चाहते थे इस पूरी गुलामी की बेडियों को एक अपने तरीके से दूसरा अपने तरीके से तरीके अलग थे उद्देश शेकी था ये कितनी अद्वुत साम मिता है कि शहीद आजम भगत सिंग 1924 में रामप्रसाद बिस्मिल 1924 में चंदरशेकर आजाद 1924 में जो बात कह रहे हैं गांदी जी उसी को कह रहे हैं 1946 में वो कह रहे हैं हमें अंग्रेजियत नहीं चाहिए और 1924 में ये करांतिकारी कह रहे हैं हमें भी अंग्रेजियत नहीं चाहिए स्वतंत्रता चाहिए स्वदेशी तंत्र चाहिए स्वराज चाहिए इसका मतलब यह है कि अहिंसावादी करांतिकारी हो या हिंसावादी करांतिकारी हो सपने दोनों के एक ही थे कारे दोनों का एक ही था उद्देश दोनों का एक ही था बस उद्देश को हासिल करने का तरीका अलग-अलग था हमारे देश में शहीद आजम भगत सिंग वाले रास्ते पे चलने वाले एक और महन करांतिकारी हुए सुभाश शंद्र भोस 1940 में जब उन्होंने भारत छोड़ा और उनके कुछ मित्रों ने उनसे पूछा कि आप भारत छोड़कर कहा जाना चाहते हैं तो उनके मित्र कहा करते थे कि मात्र इसलिए कि अंग्रेजों उपर हमला करें और अंग्रेज हार के चले जाए उनने का इतना ही नहीं है अंग्रेज चले जाएं उस देश की विवस्था को बदलने का काम शुरू किया जाए इसके लिए मैं भारत छोड़ना चाहते है और छोड़ा उन्होंने भारत बनाई आजाद हिंद फौज और किया हमला अंग्रेजों के उपर और कुछ हद तक वो सफल और सार्थक भी हुए उसमें मैं आपके दिमाग में एक ही बाट डालना चाहता हूँ कि हिंसा वाले या अहिंसा वाले दोनों ही रास्ते पर चलने वाले करांतिकारियों के मन में एक बात इस पश्ट थी कि हमें वो भारत तो नहीं ही चाहिए जो अंग्रेजों ने अपने लिए बनाया है हमें तो कुछ नया भारत चाहिए अब होना क्या चाहिए था आज़ादी मिली 15 अगस्त 1946 को 47 को माफ करिए 46 में हमारे देश में ये घोशना हो गई थी कि अंग्रेज चले जाएंगे और उसके बाद हमारी अंतरिम सरकार बन गई थी 17 सितंबर 1946 से इस देश में एक अंतरिम सरकार का गठन हो गया था और उसने कामकाज अपना समहल लिया था और अंग्रेजों की तैयारी थी कि ये जो अंतरिम सरकार है इसी को सत्ता का हस्तांतरन करके वो जाएंगे तो 1946 में तैय हो गया अंग्रेज चले जाएंगे घोशना भी हो गई तो सरकारों को क्या करना चाहिए था कि सारे शहीदों के वो हिंसार वाले रास्ते के हो या अहिंसा वाले रास्ते के उनके सपनों को उनके आदर्शों को उनके घोशना पत्रों को एकठा करके सरकार को अपना नीती पत्र और घोशना पत्र जारी करना चाहिए था कि वह आज़ादी के बाद तो हम तो इनके सपनों का भारत बनाना चाहते हैं और उसी के लिए हमने ये आज़ादी पाई है लेकिन ऐसा नहीं हुआ शहीदों के विचारों को उनकी घोशना पत्रों को उनकी नीतियों को उनके कारिक्रमों को सब दरकिनार कर दिया गया और भारत को एक ऐसे रास्ते पर डाल दिया गया जिस रास्ते पर जाने के लिए हमारे शहीद कभी भी तयार नहीं अब दर्द क्या है इस देश का वो ये है कि हम भारतवासी हैं आज भी विदेशी व्यवस्थाओं में जीवित हैं हम एक तरफ कहते हैं आजाद हो गए हैं लेकिन गुलामी के सारे के सारे कानून अभी भी हमारे उपर लदे हुए एक भी कानून इस देश ने आजादी के बाद खतम नहीं किया जो अंग्रेजों ने गुलामी के लिए लाया था इसलिए भारत स्वाभिमान मानता है कि ये आजादी अधूरी है ये स्वराज अधूरा है ये स्वतंतरता नहीं है ये एक तरह की परतंतरता और गुलामी की ही इस्थिती है बस अंतर इतना ही हो गया है कि पहले इस देश पर राज करने वाले गोरे अंग्रेज थे अब राज करने वाले कुछ काले अंग्रेज पैदा हो गए है इस से जादा कोई अंतर इस देश की व्यवस्ताओं में नहीं आया मैं कुछ उधारन से मेरी बात इसपश्ट करना चाहता हूँ शहीद आजम भगत सिंग को फासी हुई थी आप सभी जानते हूं उन्होंने एक अंग्रेज अधिकारी जिसका नाम था J.P. Sanders उसको गोली मार दे थी लाहर इरा Sanders को गोली क्यों मारी थी Sanders वो अंग्रेज अधिकारी था जिसने इस देश के एक महन करनतेकारी लाला लाचपत्राई के सिर पर लाठीओं से इतना वार किया था कि लाला जी को ब्रेन हेमरेज हुआ था और उनकी म्रत्ति हुई थी सांडर्स नाम के जिस अधिकारी ने लाला लाज़ पत्राई पर लाठी चार्ज किया वो अधिकारी को जब पूछा गया कि तुमने लाला लाज़ पत्राई पर लाठी चार्ज क्यों किया तो उसने का मेरा अधिकार था, मेरा कर्तब भी था उसको जब पूछा गया कि तुम्हेरा अधिकार कहां से आया तो उसने का एक कानून इस देश में लागू है जिसका नाम है इंडियन पुलिस एक्ट उसने मुझे अधिकार दिया है लाठी चार्ज करने का तो जड़त कहां थी इंडियन पुलिस एक्ट नाम के कानून और इंडियन पुलिस एक्ट का जब कानून इस देश में बना और लागू किया गया तो वो साल था सन अठारे सो साथ 1860 में अंग्रेजों की सरकार ने ये कानून इस देश में लागू किया था इंडियन पुलिस है ये कानून लंदन से पास हुआ था ब्रिटिश पार्लेमेंट से इसको पास किया गया था और भारत में इसको लागू किया गया बिटिश पार्लिमेंट में इस कानून के समय की जो बहस हुई थी उसके सारे दस्तावेज हमने निकाले और उनको बड़े बारीकी से और ध्यान से पढ़ा अंग्रेजों ने ये पुलिस बनाई क्यों क्योंकि 1860 के पहले इस देश में पुलिस नहीं होती थी आज हम डोलते ना पुलिस कानून व्यवस्था का रक्षण करने के लिए है 1860 में जब पुलिस बनी थी तो उसका ये उद्देश नहीं था कानून व्यवस्था का रक्षण करना उनका उद्देश था भारत के क्रांतिकारियों को जम कर मारना पीटना और उनके उपर अत्याचार करना इसलिए इस कानून में एक व्यवस्था की गई कि हर पुलिस अधिकारी को राइट टू ओफेंस दिया गया किसी भी भारतिय करना पीटना इसको मैं सरल भाशा में समझाता हूँ राइट टू ओफेंस क्या होता है और राइट टू डिफेंस का मतलब क्या है अगर कोई अंग्रेज पुलिस अधिकारी के दिल में आए कि मुझे इसको लाठी से पीटना है वो पीटेगा ये उसका राइट टू ओफेंस है मारेगा पीटेगा सिर्फ ओड़ देगा टांगे तोड़ देगा लवलुहान कर देगा ये उसका राइट टू ओफेंस है लेकिन जो पिट रहा है अगर वो लाठी को पकड़ेगा तो उसका अधिकार उसको नहीं है राइट टू डिफेंस नहीं है इसका माने आप पिटते रहिए अगर आपने लाठी पकड़ी तो कानून कहता है कि आपके खिलाफ मुकदमा होगा कि आपने एक पुलिस अधिकारी को ड्यूटी करने से रोका उसकी ड्यूटी क्या है आपका सिर्फ फोड़ देना लाठीयों से टांगे तोड़ देना ये उसकी ड्यूटी है उसका करतव है और आप अगर लाठी पकड़ रहे हैं अपने बचाओ के लिए तो आप उसको सांडर्स के खिलाफ जब अदालत में बात गई और सांडर्स ने ये जवाब दिया कि मुझे तो कानून ने अधिकार दिया था मैंने लाला लाच पत्राई के सिर पर लाटियां मारी तो ये कानून है मैंने उसका पालन किया मैंने कोई अपराद नहीं किया और सांडर्स बाइज़त बरी हो गया उसको कोई सजा नहीं मिली क्योंकि अधालत ने कहा कि हम तो कानून के आधार पर फैसला कर सकते हैं नियाए नहीं दे सकते नियाए देना एक अलग चीज होती है कानून के आधार पर फैसला करना बिलकुल अलग चीज होती है नियाए तो ये कहता है कि जिस सांडर्स ने लाला जी को मारा लाठियों से सिर्फ फोड़ दिया उस अधिकारी के खिलाफ कोई मुकदमा होना चाहिए था उसको जेल में होना चाहिए था क्योंकि लाला जी ने कोई कानून नहीं तोड़ा था इस देश का जब उनके उपर लाठियां बरसाई गई थे वो तो एक शांती सभा करने की तैयारी कर रहे थे कोई कानून का उल्लंगन नहीं कर रहे थे वो हिंदुस्तान की और अंग्रेजी सरकार की किसी संपत्ती का नुकसान नहीं कर रहे थे कोई घर नहीं जला रहे थे कोई बस को नहीं तोड रहे थे कोई पुलिस जीप को नहीं तोड रहे थे किसी पुलिस अधिकारी के ऊपर कोई वार नहीं कर रहे थे वो तो शांती के साथ उस कानून के आधारव पर अधालत ने फैसला दे दिया कि सांडर्स का कोई कसूर नहीं है। बाद में उसका प्रमोशन करने की बात हुई तब भगत सिंग को गुस्सा आया। और शहीद आजम भगत सिंग को अकेले गुस्सा नहीं आया। उनके जो सही होगी थे चंदरशे का राजाद उनको भी गुस्सा आया। और उनने का कि अंग्रेजी साशन और नयाय विवस्था में हमको इतना भी नयाय नहीं मिल सकता। कि हम हमारे करांतिवीर लाला लाच पत्राई की मौत के बारे में सोच सकें समझ सकें और उसका कोई रास्ता निकाल सकें समाधान निकाल सकें इतना भी नहीं मिल सकता। तो भगत सिंग ने संकल्प ले लिया कि अब मुझे कानून अपने हाथ में लेकर नयाय करना पड़ेगा और उन्होंने वो किया सांडर्स को उन्होंने गोली से मार दिया। मारने की कहानी वो आप सबको मालूम है इसलिए सुनाना नहीं चाहता और गुसा इतना था भगत सिंग को कि एक ही गोली में सांडर्स मर गया था फिर भी दो गोली और चलाई उन्होंने उसके शरीट पर इतना गुसा था और उसके बाद भगत सिंग ने ऐलान किया कि अब म अपने साथियों को एक दिन मीटिंग में बात करते हुए भगत सिंग कहते हैं कि ये सांडर्स का मरना जरूरी था नहीं तो ये दूसरे किसी लाला लाच पतराई को मारता तीसरे किसी लाला लाच पतराई को मारता चौते किसी लाला लाच पतराई को मारता और हमारे पास ल सांडर्स को विदा करें इसलिए सांडर्स का मरना जरूरी था और उसके बाद की घटना तो आप जानते हैं असेंबली में बम फेका तो वो घोशना पत्र अंग्रेजों तक तोंचे इसके लिए इन दोनों ही आधार पर फांसी हुई तो मुझे जो कहना है वो ये कि शहीद आजम भगत सिंग को जिस कारण से फांसी हुई वो कारण तो 15 अगस उनीस सो सेटालीस के बाद बदल जाना चाहिए था जिस कानून ने लाला जी के सिर पर लाठियां बरसाई वो कानून तो जला दिया जाना चाहिए था इस देश में सांडर्स जैसे अधिकारियों को जो राइट टू अफेंस दिया गया आजादी के बाद किसी पुलिस अधिकारी को ये राइट टू अफेंस कैसे दिया जा सकता है जो अंग्रेजों ने कभी दिया अपनी अधिकारियों का इस पर बहस होनी चाहिए थी लोकसभा में लेकिन दुख और दुर्भाग इस देश का ये है कि जिस इंडियन पुलिस एक्ट के आधार पर सांडर्स ने लाला जी को लाठियां मार मार के शहीद कर दिया वो इंडियन पुलिस एक्ट आज भी इस देश में चल रहा है और उसमें कोई कौमा फुलिस टॉप का बदलाव नहीं हुआ है इसलिए हम कहते हैं भारत स्वाविमान की तरफ से कि आजादी अधूरी है स्वतंतरता आई नहीं है बसंतर इतना ही हो गया है कि पहले गोरे अंग्रेजों की पुलिस लाठी चार्ज किया करती थी अब काले अंग्रेजों की पुलिस लाठी चार्ज करती है होता है कि नहीं इस देश आप अपनी कोई सम्मेधानिक मांगों को मानने के लिए मनवाने के लिए आप अपने मूल अधिकारों की रक्षा करने के लिए जब भी सरकार के सामने जाते हैं पुलिस बरबरता से लाठियों से पीटती है, मारती है, सिर्फ फोड देती है, टांगें तोड़ देती है, यह आज भी होता है, अभी थोड़े दिन पहले कि एक सची घटना सुनाता हू मैं टेलिविजन के लिए जिसका नाम है नेशनल ब्लाइंड्स असोसियेशन, राश्फ्री अंध लोगों का संगठन जो आँखों से देख नहीं सकते हैं, उन अंधे लोगों के संगठन की तरफ से दिल्ली के जंतर मंतर पर एक कारिक्रम आयुजित किया गया था, कारिक्र और उनकी मांग साधरन सी थी, कोई बहुत बड़ी मांग भी नहीं थी, कि हर एक अंधे के साथ एक ऐसे व्यक्ति को यात्रा करने का मुफ्त अधिकार दिया जाए, जो उसको सड़क दिखाता है, पार कराता है, साधरन सी मांग थी, कोई बड़ी मांग नहीं थी, इस पर ज गए सट्रे लोगों और उस दिन का द्रश्खिय ये था कि अंधों के साथ जिन को दिखाई देता था वो तो भाग लिए इधर उदर की गली में क्योंकि उनको रास्ता पता था लेकिन अंधे तो भाग नहीं सकते वो देख नहीं सकते उनके तो सिर्फ हट गए इस देश में उस दिन मैंने सोचा क्या हम स्वतंत्र हो गए हैं क्या हम आजाद हो गए हैं इस देश में कोई स्वराज जा गया है आजादी के 62 साल के बाद अगर ये देखना पड़ रहा है हमको अपनी आँखों से एक दूसरी घटना सुनाता है हमारे देश में विकलांग लोगों का एक संगठन है जैसे अंधों का है वैसे विकलांगों का है जिनको कभी पोलियो हो गया जिनके पाउं खराब हो गए पाउं सूप गए वो चल नहीं सकते वो साइकल रिक्षा से चलते तो विकलांग लोगों का एक एसोसियेशन उन्होंने कोई एक कारिक्रम करने का तैय किया और उस कारिक्रम में उन्होंने रैली निकाली उस रैली के उपर पुलिस का लाठी चार्ज हुआ और विकलांग जो भाग नहीं सकते बच नहीं सकते उनके सिर्फ फूटे उस एक तीसरी घटा सुनाता हूँ आपको हिंदुस्तान में राजिस्तान एक नाम का राज्य है उस राजिस्तान राज्य के कुछ किसानों ने एक संकल्प लिया कि हमारे गाउं को पीने का पानी मिलना चाहिए हमारे खेत को पीने का पानी मिलना चाहिए इसके लिए कोई बड़ा कारिकरम हो क्योंकि राजिस्तान सरकार ने अभी थोड़े दिन पहले एक फैसला लिया था कि गाउं गाउं में शराब की दुकाने तो खोली जाएंगी पीने का पानी मिले या ना मिले और बहुत दुख और अफसोस है कि ये फैसला जिनोंने किया था वो वसुंदर राजे सिंदिहा की सरकार थे राजिस्तान उनका फैसला था कि गाउं गाउं में शराब की दुकाने खुलें लोगों को शराब मिले पीने को पिलाने को, शराब में डूबो दो पूरे राजस्थान को ये एक ऐसी पार्टी की सरकार का फैसला था जो भारतियता की बात करते हैं, राश्टरबक्ती की बात करते हैं देशबक्ती की बात करते हैं, संस्कृती की बात करते हैं, सब्विता की बात करते हैं भारतिय सब्विता में शराब में डूब जाएं हम सब और डूबो दें सब को ये कौन सी पुस्तक में लिखा है कौन से वेदों में लिखा है सरकार का फैसला था किसानों ने विरोध किया किसानों ने का हमको शराब नहीं चाहिए हमको तो पानी चाहिए हमको शराब नहीं चाहिए हमारे खेत को पानी चाहिए उसके लिए उन्होंने कोई रैली निकाली तो पुलिस ने उस रैली के ऊपर गोलियां चलाई और बीसियों किसानों की मृत्तियों हो गई उसी ख़ण उस दिन मैंने अपने आप से पूछा देश आजाद हो गया है देश स्वतंतर हो गया है इस देश के अन दाता के ऊपर इस देश के उत्पादन करता सबसे बड़े उत्पादन करता किसान के ऊपर अगर इस देश की नौकर पुलिस गोली चलाती है नौकर मालिक की इस्थती में आता है कैसी आज़ादी है कौन सी स्वतंतरता इस देश और ये राजिस्थान सरकार का अकेला कहानी नहीं है बंगाल सरकार की कहानी भी ऐसी है वो बीजेपी की सरकार थी, वहाँ कम्यूनिस्टों की सरकार सिंगूर नाम का एक गाउं है वहां के किसानों ने अपनी जमीन बचाने के लिए जमीन की सुरक्षा करने के लिए कोई अंदोलंच छेडा सरकार जबरजस्ती उनकी जमीन चीनना चाहती थी किसान जमीन देना नहीं चाहते थे जगडा सरकार और किसानों का हुआ सरकार की पुलिस ने किसानों पर गोलियां चलाई सत्रे किसान एकी दिन एकी समय में मारे गए जमीने छीन कर एक बड़ी कमपनी को बेची गई वहां जगड़ा हुआ और उस दिन फिर सोचने के लिए मजबूर होना पड़ा कि बीजेपी की सरकार की पुलिस हो या कम्यूनिस्ट सरकार की पुलिस हो पुलिस एकी ही है पुलिस का चरित्र एकी ही है पुलिस का कानून एकी है पुलिस की व्यवस्ता एकी है अगर कॉंग्रेस की सरकार होती तो भी पुलिस ऐसे ही काम करती है इसका मतलब ये है कि सरकारें BJP, कॉंग्रेस, जनतादल, CPM, CPI की भले बदलती रहें पुलिस व्यवस्था नहीं बदलती वो वैसी की वैसी ही चलती है जो डेर्ड सो पॉने 200 साल पहले अंग्रेजों ने शुरू की थी अगर पुलिस व्यवस्था डेर्ड सो पॉने 200 साल पुरानी है और पुलिस का कानून 1860 के साल का है और वो आज भी चलता है आजादी के 62 साल के बाद तो हमको भारत स्वाविमान की तरफ से ये कहना पड़ता है कि आजादी अधूरी है स्वतंतरता आई नहीं है सुराज इस्थापित हुआ नहीं है इसलिए हमको भारत स्वाविमान की जरूरत पड़ी है कब बदलेगा ये पुलिस कानून और क्यों नहीं बदलना चाहिए इसको जिस पुलिस कानून के अत्याचारों के चलते लाखों भारत वासियों को शाहदत देनी पड़ी हो वो पुलिस कानून आजादी के बाद क्यों नहीं बदलना चाहिए क्यों वही कानून चलना चाहिए इस देश एक और उधारन देता हूँ आपको अंग्रे जोने आठारे सो साथ में एक और कानून बनाया था जैसे ये पुलिस एक्ट बनाया ना ऐसे एक और कानून बनाया उसका नाम है इंडियन सिविल सर्विसिज एक्ट इसको आजकल हम कहते हैं इंडियन एड्मिनिस्टेटिव एक्ट कलेक्टर नाम का एक अधिकारी अंग्रे जोने नियुक्त किया अठारे सो साथ में उसका काम क्या था भारत के किसानों से पैसे एकठे करना भारत के व्यापारियों से पैसे एकठे करना भारत के उद्योगपतियों से पैसे एकठे करना और अंग्रेजी सरकार को कोश में भरना ये काम था इसलिए उसका नाम दिया गया collector collector माने to collect the money पैसे एकठे करने वाला अधिकारी collector बना इस देश में अंग्रेजों ने उसके लिए कानून बना दिया Indian Civil Services Act इस कानून के आधार पर एक परीक्षा ली जाती थी उस परिक्षा में अंग्रेजों को सेलेक्ट किया जाता था और भारत में कलेक्टर बनाके नियुक्त किया जाता था उनका मूल काम था गाओं गाओं गली गली नगर नगर से धन पैसा वसूल करके अंग्रेजों के खजाने में जमा करते रहना इसके लिए वो हुआ करता था अब अजादी आ गई 15 अगस्त आ गया 1947 हो गया वो कलेक्टर तो अभी भी जिन्दा है इस देश में वो कानून तो अभी भी जिन्दा है इस देश में बसंतर इतना है कि उसको पहले Indian Civil Services Act कहा करते थे अब उसको Indian Administrative Act कहा जाता है पोस्ट तो वही है अधिकार तो वही है व्यवस्था तो वही है उसमें कोई बदला हो नहीं जितने अधिकार इस देश में अंग्रेजों के कलेक्टर को हुआ करते थे उससे कुछ कम अधिकार नहीं है आजादी के 62 साल के बार अब अंग्रेजों के समय के कलेक्टर का थोड़ा चहरा साफ सुत्रा हो जाए थोड़ा देखने में अच्छा लगे तो नाम उसका कर दिया District Magistrate कहीं कहीं उसको कहते हैं Deputy Commissioner काम उसका वही है जो अंग्रेजों के जमाने में था व्यवस्था वही है पार्टिक्रम वही है जो अठारे सो साथ में था वही सिलेवस पढ़ाया जाता है उनको जो अंग्रेजों के जमाने में पढ़ाया जाता था हमारे देश में एक मसूरी नाम का छोटा सा इस्थान है वहाँ पर एक कॉलेज चलता है ये कलेक्टर लोगों की ट्रेनिंग के लिए मैं कभी-कभी वहाँ व्याख्यान देने के लिए जाता हूँ दुरभागे से मेरे जैसे लोगों को कई बार वो बुला लेते हैं तो मैं उनसे यही पूछता हूँ कि तुम पहले तैयारी करते थे कर छोड़ गए थे अपना इतिहास भी नहीं पढ़ाया जाता हूँ कि इसलिए लगता नहीं कि कोई आज़ादी और स्वत्मत्रता इस तेश को मिल गए और एक उधारन देता हूँ अठारे सो साथ में अंग्रेजों ने और एक कानून बनाया था उसका नाम है इंडियन इंकम टेक्स एक्ट यह अठारे सो साथ में बना और इसके थोड़े दिन पहले एक कानून बनाया था सेंट्वल एक्साइज एक्ट केंद्रिय उत्पाद कर का कानून वो थोड़ा पहले आया और उसके अठारे सो साथ में दूसरा आगया इंडियन इंकम टेक्स है इन दोनों कानूनों को बनाने के समय ब्रिटिश पारलिमेंट में लंबी बहस हुई है यह जानना बहुत जरूरी है हमको कि यह कानून आया क्यों अंग्रेजों की संसद में बात हो रही है और यह अंग्रेज अधिकारी बात कर रहे है वो क्या कह रहे हैं वो कह रहे हैं 1857 में भारत में जो क्रांती हुई थी उसको वो विद्रोह कहते थे क्रांती नहीं कहते थे विद्रोह कहते थे सैनिकों का विद्रोह था ऐसा वो बोला करते तो अंग्रेजी संसद में कह रहे हैं कि वो सैनिकों का जो विद्रोव हुआ था 1857 में उस विद्रोव ने हमारी कमर तोड़ दी ये खुद अंग्रेज कह रहे हैं अपनी संसद में कमर कैसे तोटी दस में 1857 को शुरुआत हुई मेरट के एक छोटे से महले से भारतवासियों का गुस्सा इतना तेज था उबाल इतना जादा था कि अंग्रेज अधिकारियों के घर जला दिये मेरट में दस में 1857 की शाम पांच बजे के आसपास और कई अंग्रेज अधिकारी जल कर उसमें मर गए जो भागे घरों से निकल कर महले और पडोस के लोगों ने उनको पीट पीट के मार डाला उनको हसिये से काट डाला गरदन काट दिये मेरट में इतनी बड़ी क्रोध की अगनी फैली थे उसमें अगले दिन दिल्ली में शुरू हो गया 11 मई, 12 मई, 13 मई 15 मई तक दिल्ली के सारे अंग्रेजों का कतले आम हो चुका था, एक अंग्रेज दिल्ली में पांच दिन के बाद जिन्दा नहीं बचा, फिर जलंदर में शुरू हो गई, होशे आरपूर में शुरू हो गई, कपूर थला में शुरू हो गई, फिर ये करांती की लहर बरेल के दस्तावेज बताते हैं कि 3,64,000 से जादा अंग्रेज इसमें मारे गए इस क्रांटी और भारतवासियों ने उनको हसियों से काट दिया या लाठियों से पीट कर मार दिया ऐसी इस्तिती थी माने साधरन भारतवासियों के मन में इतना गुसा और इतना प्रतिशोत था कि उ इंतहा लूट रहे थे धन संपत्ती लोगों का लूट लूट कर इस देश से लेके लंदन जा रहे थे अंग्रेज कितना लूट रहे थे इस देश को एक ही उधारन देता हूं सारे उधारन देने का तो समय नहीं है वक्त नहीं है एक अंग्रेज था उसका नाम था रॉबर कि तुम भारत से क्या लेके आए तो उसने का भारत से नहीं लाया भारत के एक राज्य के एक शहर के एक इलाके से कुछ लेके आया करेक्शन किया उसने प्राइम मिनिस्टर के स्टेट्मेंट उसने का पूरे भारत से लाना तो मेरे बस की बात नहीं है और हम अंग्रेजों को हजार साल लगेंगे तब पूरे भारत से कुछ हम ला पाएंगे मैंने तो भारत का एक राज बंगाल और उसका एक शहर कलकत्ता और उसका एक छोटा सा इलाका उतना ही लूटा है और वो धन में यहां लेके आया तो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर पूछ रहा है कितना धन लेके आया उसने का गिना नहीं है गिनती नहीं किये तो अंदाजा बता दो तो वो कहता है कि आप अंदाजा लगाना चाहते हैं तो इससे लगा लो कि भारत से जो धन में लूट कर लाया हूँ वो सोने के सिक्के हैं चांदी के सिक्के हैं हीरे जवहरात हैं और बेशकीमती धातुएं हैं ये सब भरबर के लाने के लिए मुझे पानी के 900 जहाज लगे और ये घटना जिस समय की है उस समय का पानी का एक जहाज इतना बड़ा होता था कि उसमें 60-70 मीटरिक टन सामाना आता था आज जो पानी के जहाज हैं उनमें 200-1000 मीटरिक टन सामाना आता है कुछ-कुछ जहाज तो ऐसे भी हैं जिन में ढाई तीन हजार मीटरिक टन सामान आता है इस समय के जहाज बहुत विशालकाएं हैं लेकिन अंग्रेजों के जमाने के जो जहाज हुआ करते थे साट से सतर मीटरिक टन मिटीरियल लेके जाते थे अब एक जहाज में साट से सतर मीटरिक टन सामान आए एक मीटरिक टन में हजार किलोग्राम हो और ऐसे नौसो जहाज भरकर सोने के सिक्के चांदी के सिक्के हीरे जवारात अगर एक अंग्रेज लेकर जाए तो कितनी बड़ी लूट है अंदाजा लगाई है और ऐसी लूट किसी एक अंग्रेज ने नहीं की थी जितने अंग्रेज आए सब ने लूटा इस देश दस्तावेज बताते हैं कि ये अंग्रेज आया जिसका नाम रॉबर्ट कलाइब वो लूट के ले गया साथ साल वो इस देश में रहा लूटता रहा फिर उसके बाद वारेन हेस्टिंग आया उसने लूटा फिर उसके बाद करजन आया उसने लूटा फिर लिलित को आया उसने लूटा फिर लॉरेंस आया उसने लूटा फिर डलहोजी आया उसने लूटा फिर विलियम बेंटिंग आया उसने लूटा और ये लूट का सिलसला तब तक चलता रहा जब लाड मौंट बेटन इस देश का आखरी गवर्न जनरल बन के आए तो रॉबर्ट कलाइब से शुरू होकर और मौंट बेटन तक अंग्रेजों के 84 गवर्न जनरल इस देश में आए सब ने लूटा किसी ने साथ साल, किसी ने दस साल, किसी ने बारे साल, किसी ने पाँच साल, किसी ने तीन साल और ये सारा धन एकठा हो होकर लंदन पहुँच गया इस धन की ताकत पर अंग्रेजों ने ओद्योगिक क्रांती की वर्ना इंग्लेंड के पास अध्योगिक क्रांती करने के लिए पूजी नहीं थी एक अंग्रेज की डाइरी का एक वाक्य सुनाता हूं उस अंग्रेज का नाम था जेमस वॉट आपने सुना होगा भापके इंजन का अविशकार उसने किया जेम्स वाट अपनी डाइरी में लिखता है कि अगर मेरा जनम इस्ट इंडिया कमपनी के भारत प्रवास के पहले हो गया होता तो मैं और मेरा आविशकार दोनों ही मर गए होते डाइरी में आगे वो लिख रहा है कि मैं और मेरा आविशकार क्यों मर गए होते तो जेम्स वाट कहता है कि किसी भी आविशकार को फली भूत होने के लिए और द्योगिक तक्नीकी में बदलने के लिए बहुत बड़े पूजी निवेश की आवशक्ता होती है बहुत धन की आवशक्ता होती है और वो धन हमारे इंग्लेंड के पास कभी नहीं होता जो सफल हुए वो प्लासी के युद्ध के बाद ही सफल हुए जब भारत से लूट कर धन उन्होंने लंदन में जमा करना शुरू किया तब उस धन से उन्होंने उद्योग बनाना शुरू किया तब उस धन से उनके यां उद्योगिक करांती आई वरना तो भुकमरी का शिकार था इंग्लेंड जब इस्ट इंडिया कमपनी भारत आई थी तो इंग्लेंड सबसे गरीब देश था दुनिया का इंग्लेंड के इतिहास कारें ने इंग्लेंड के इतिहास में लिखा है कि 15я शताफदी smells के इसे इंग्लेंड में 3.5 करोड लोग भूख से मर गए थे इतना बुरा हाल था इंग्लेंड का कुल आवादी जिस देश की 6 करोड हो और उसमें 3.5 करोड भूख से मर जाए ये कोई मामूली बात नहीं है आवादी भूख से मर गए क्योंकि खाने को कुछ नहीं था पहनने को कुछ नहीं था अंग्रेजों ने कपड़ा पहनना भारत से सीखा अंग्रेजों ने कपड़ा बनाना भारत से सीखा भारतवासियों के संपर्क के पहले तो इंग्लेंड में कोई कपड़ा बनाना नहीं जानता था पहनना भी नहीं जानता नंगे रहते थे आदिवासियों की तरह से बनवासियों की तरह तो ये तो सारी की सारी कहानी है भारत के लूट की यहां का पैसा वहां गया अब ये ब्रिटिश पार्लिमेंट में बहस हुई 1860 में और ये तैह हुआ कि भारत की जो करांती हुई 1857 की उसका बड़ा कारण क्या था तो एक अंग्रेज कहता हमने लूटा भारत को ये बड़ा क कारण ये था तीसरा कारण क्या था एक अंग्रेज कहता हमने भारत की सबसे पवित्र गाय को कतले आम किया भारत में वह बड़ा कारण था आप जानते हैं सबसे पहला कदल खाना इस देश में 1760 में अंग्रेजों ने शुरू कर दिया था कलकत्ता में गाय कटती थी और हंदुस्तानियों की चाती पर छुरी चलती थी गाय कटती थी तो ऐसे अंग्रेज दस्तावेजों में अंग्रेजी दस्तावेजों में ये कहानी दर्ज है कि एक एक अंग्रेज बयान दे रहा और वो बता रहा ये कारण था ये कारण था ये कारण था इस कारण भारत में हमारे खिलाफ बगावत हुई अब एक अंग्रेज प्राइम मिनिस्टर पूछ रहा है इन सब से कि अच्छा बताओ बगावत के लिए पैसा किस ने दिया धन भी तो एकठा हुआ होगा तो एक अंग्रेज जो यहां हिंदुस्तान में 17 साल रहा और किसी तरह जिंदा बचकर वापस इंग्लेंड पहुँच गया वो कहता है कि भारत की आजादी की लड़ाई जिसको भारतवासी कहते हैं हम कहते हैं बगावत और विद्रो वो कहते हैं आजादी की लड़ाई इसमें 480 करोड रुपए खर्च हुआ है और ये कोई मामूली रकम नहीं है ये रकम कहां से आई तो भारत के उद्योग पतियों ने दी व्यापारियों ने दी कारीगरों ने दी किसानों ने दी लोगों ने इतना धनी कठा किया था इस क्रांती के लिए इस 480 करोड को आज अगर समझना चाहें तो इसमें 300 का गुणा कर लेना तब इसको आज समझ पाएं गया इतनी बड़ी क्रांती थी 1857 इस क्रांती में साड़े चार करोड हिंदुस्तानी लड़े थे अंग्रेजों के खिलाफ अगर हरे एक हिंदुस्तानी के हाथ में एक तलवार भी हो तो साड़े चार करोड तलवारें बनी होंगी इस देश में और उन साड़े चार करोड तलवारों को बनाने के लिए लोहा बना होगा इस देश में उस लोहे को गलाने के लिए भट्टियां बनी होंगी blast furnace बनी होंगी कितने करोड लोगों ने कितने करोड मीट रिक्टन लोहा गलाया होगा उन लोहों से तलवारें बनी होंगी बंदूकें बनी होंगी छुरें बने होंगे, हसिये बने होंगे हतोडें बने होंगे क्योंकि भारत वाती सो तो इनी से लड़े थे पूछ रहा पैसे किस ने दिये तो उद्योग पती, व्यापारी, किसान, कारीगरों ने दिये तो प्राइम मिनिस्टर कहता है कि अब आगे से इस देश में साशन चलाना है तो एक व्यवस्था करो कि दुबारा कभी भारत के लोग करांतिकारियों को पैसे दे न सकें उनके हाथ में पैसे छोड़ो ही मत, ले लो सब, छीन लो उनसे तो कैसे छीनोगे, टैक्स लगा के छीनो इसलिए इस देश में इंकम टैक्स आया इंकम टैक्स इसलिए नहीं आया कि देश में सरकार चलानी थी अंग्रेजों को और उसके लिए धन की जरूरत थी इंकम टैक्स इसलिए लाया गया कि भारत के नागरिकों के पास पैसे इतने बचे ही नहीं जो वो करांतिकारियों को दान में दे सकें, वो सारे पैसे अंग्रेज छीन कर अपने पास रखें इसके लिए इंकम टैक्स आया और income tax जब लगाया अंग्रेजों ने तो उसकी limit जानते हैं क्या थी 97% मने 100 रुपई आप कमा रहे हैं तो 97 रुपई अंग्रेजों को दे दीजे और ये कहानी पूरी तब समझ में आईगी जब और एक जानकारी में आपको दूँ British Parliament में बहस हो रही थी और बात चल रही थी कि खाली income tax लगाना है या दूसरे tax भी लगाने है तो बात हुई कि भारत के उद्योगपती और व्यापारी कोई भी सामान बनाएं तो बनाने पर ही पहले उनसे tax ले लो उसको उन्होंने excise duty नाम दे दिया आप सामान बनाएं और बेचने के लिए जाएं तो बेचने पर उनसे tax ले लो उसको sales tax नाम दे दिया फिर बेचकर मुनाफ़ कमाएं तो मुनाफ़ पर tax ले लो उसको income tax नाम दे दिया सामान को बेचने के लिए एक गाउं से दूसरे गाउं जाएं तो रोड टैक्स ले लो और टोल टैक्स ले लो और जिस गाउं से सामान लेके जाएं वहां ले लो और जिस गाउं में लेके आएं वहां ले लो गाउं में लेके आ रहे हैं तो ओक्ट्रॉय ले लो उनसे और गाउं से लेके जा रहे हैं तो exit tax ले लो उनसे ऐसे बीसियों तरह के tax उन्होंने लगा दिये Excise duty अंग्रेजों ने लगाई 3.500% मने 100 रुपई का सामन बनाओ तो 3.500 रुपई tax में दे दो उनको Income tax लगा दिया 97% 100 रुपई कमाई करो तो 97 रुपई अंग्रेजों को दे दो 3 रुपई बचेगा बस आपके पास Sales tax लगा दिया 180-200% तक अलग-अलग वस्तुओं पर अलग-अलग Octroy लगा दिया 50-60% Municipal Corporation का tax लगा दिया अंग्रेजों ने कई कई इस्थानों पर 70-80% परिनाम क्या हुआ हिंदुस्तानियों से लूट लूट कर सारा धन उन्होंने जमा कर लिया England 180-60 के पहले क्या होता था लूटने का काम एक East India Company किया करती थी उनके एजेंट हुआ करते थे और 180-60 के बाद पूरी सरकार ही लूट खोर हो गई जिन्होंने कानून बना कर लूटना शुरू कर दिया इस देश अब भारतवासी चिलाते थे कि हमारी लूट हो रही है अंग्रेज कहते थे हम तो कानून का पालन कर रहे है कानून बना दिया इंकम टेक्स का कानून बना दिया सेंट्फल एक्साइज का कानून बना दिया ओक्ट्रॉय का तो अंग्रेज कहा करते थे हम तो कानून का पालन करते हैं अब आपकी लूट हो रही है तो हम क्या करें इसमें कितनी बेइमान और हरामी कौम है ये अंग्रेजों की लूट रहे हो लूटने का कानून बना दो तो दुनिया को कहेंगे भई हम तो कानून का पालन कर रहे हैं उसमें आपकी लूट होती है तो हम क्या करें ये व्यवस्ता कैसे गाडियों में बैठ कर एसी गाडियों में बैठ कर डांडी मार्च सावर मती से निकले 57 किलो मीटर पैदल चले गाडियों में भर गए डांडी से 57 किलो मीटर पहले उतर गए गाडियों से पैदल चल गए अखवार वालों को फोटो आया डांडी मार्च कर रहे मैंने उस समय यही कहा था अगे डांडी मार्च का पाखंड करने से अच्छा है नमक को सस्ता कर दो जो गांदी जी की आत्मा कहा करती थी कोई ये देश आपको सुईकार कर लेगा नमक 15 रुपई किलो और डांडी मार्च की याद दिला रहे हम को हमारे जले पर नमक छड़क रहें ये सब इतने अत्या अचारी और अन्यायकारी है कि गरीब आदमी जिसकी एक दिन की आमंदनी 20 रुपई से कम है ऐसे 84 करोड लोग हैं इस देश में उनको 15 रुपई किलो का नमक खाना पड़े तो ये जले पर नमक छड़कने जैसा है जिसकी एक दिन की आमंदनी 20 रुपई हो इस देश में उसको 90 रुपई किलो दाल मिले 60 रुपई किलो टिंडा मिले 40 रुपई किलो की भिंडी मिले 24 रुपई किलो का आलू मिले 23 रुपई किलो की प्याज मिले 32 रुपई किलो की चीनी मिले आप उसके जले पर नमक छड़क रहा है और क्या कर रहा है आप मजबूर कर रहे हैं कि वो दाल को खाए नहीं सिर्फ देखकर अपना दिल बहलाए कि ये दाल है छू के देख लो ये सबजी है इसकी शकल देख लो कैसे खाएगा 20 रुपई किलो जिसकी 20 रुपई की एक दिन की आमंदनी हो वो तो एक किलो आटा नहीं खरी सकता क्योंकि एक किलो आटा 26 रुपई का है मुझे यही बात दुख से और अफसोस से कहनी पड़ गई है आज़ादी आई नहीं है स्वतंतरता आई नहीं है सुराज जाया नहीं है ये तो आज़ादी के नाम पर लूट का एक नया तंतर बन गया है इस देश में पहले गोरे अंग्रेजों के हाथ में था आप काले अंग्रेजों के हाथ में है मैं जब भी इन नेताओं से कभी कभी मिलता हूं पूछता हूं कि भाई 20 लाग करोड़ रुपई आप हर साल टेक्स का हम से ले लेते हो आखिर ये जाता कहा है एक साल लिया दो साल लिया तीन साल लिया ये नहीं कि साथ साथ साल में हर साल आप लेते हो कहां जाता है विकास क्यों नहीं हो रहा इस देश का 84 करोड़ लोग 20 रुपई से कम पर जिंदा क्यों है आजादी के मिलने के समय में घटना हुई थी आजादी के थोड़े दिन के बाद की घटना एक सुनाता हूँ आप मेंसे कई बुजरुगों को शायद वो घटना याद भी होगी क्योंकि आपने तो उसका प्रत्यक्ष दर्शन किया होगा मैंने तो पढ़ा है सिर्फ उस घटना के बारे में क्योंकि मेरा जनम नहीं हुआ था तब तक एक इस देश के महान नेता हुए आचारे राम मनोहर लोहिया एक बार पंडित नहरू से उनकी मुठवेड हो गई संसद में लोहिया जी चुनाव जीत कर एक बार लोकसभा पहुँच गए तो जब जब लोकसभा में प्रदाइन मंतरी नहरू जी का भाशन होता था लोहिया जी सबसे ज़्यादा प्रशन किया करते थे और नहरू जी की हालत सबसे ज़्यादा खराब उनी के सवालों के जवाब देने में होती थी नहरू जी ने खुद स्विकार किया ये बात मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ वो कहा करते थे कि जब राम्मनों और लोहिया जी का भाशन होता है तो नहरू जी की हलत खराब हो जाती है जवाब क्या दे ऐसे तीके सवाल किया करते थे एक दिन नहरू जी संसत में भाशन दे रहे थे और कह रहे थे कि मेरी योजनाओं ने हमारे देश की गरीबी कम की है तो लोहिया जी ने का कि सफेज जूट मत बोलो नहरू जी ने का वो कैसे उन्होंने का कि गरीबी कम नहीं है जादा हुई है अंग्रेज जितनी गरीबी छोड़ कर गए थे भारत सरकार ने गरीबी को बढ़ाया है कम नहीं किया है तो बहस हो गई लोहिया जी और नहरू जी में तो लोहिया जी ने का कि मैं सिद्ध करता हूँ तुमारे ही आँकणों से कि गरीबी इस देश में बढ़ी है कि कम हुई है तो लोहिया जी ने एक अध्यन करके संसत में प्रस्तुत किया और सारे देश को उन्होंने ये सिद्ध कर दिया कि एक आदमी की एक दिन की आमंदनी ढ़ाई आने से कम है और अंग्रेज जब छोड़ कर गए थे इस देश को तब एक आदमी की एक दिन की आमंदनी लगबग चार से पांच आने के आसपास थे पंडित नहरू की नीतियों के चलते और पंचवार्श की योजनाओं के चलते वो पांच आने की आमंदनी ढ़ाई आना हो गई है माने गरीबी दोगुनी बढ़ गई है ये लोहिया जी ने कहा और सिद्ध कर दिया नहरू जी जवाब नहीं दे पाए उसका क्योंकि आंकड़े सरकार के थे लोहिया जी के आंकड़े नहीं थे लोहिया जी ने कहा कि हमारी दिशा गलत है जिस दिशा में हम देश को आगे बढ़ा रहे हैं ये दिशा तो गरीबी को बढ़ाने वाली है अमीरों को अमीर बनाएगी ये गरीबों को और ज़्यादा गरीबी आएगी ये ऐसी दिशा में हमने भारत को चलाना शुरू किया है और वो नहरू जी को जब गुसे में आते थे तो नहरू पंडित कहा करते थे पंडित नहरू नहीं कहते थे वो कहते थे नहरू पंडित अभी भी समझ जाओ उल्टी दिशामे देश को तुमने चला दिया लेकिन लोया जी चले गए उसके बाद नहरू जी भी चले गए अब लोया जी ने जो आखड़े प्रस्तुत किये थे संसद में कि एक दिन की आमंदनी एक गरीब आदमी की ढाई आने से कम है उन आखड़ों को मैंने 2009 में थोड़ा वेरिफाई किया और मैंने सिर्फ इतना ही किया कि साथ के दशक में जो इंफलेशन का रेट था मुली वरद्धी का जो दर थी उसको मैंने जोड़ कर अगर आखड़े निकाले तो वो ढ़ाई आना आज भी ही है वो ढ़ाई आना अब 20 रुपया हो गया है क्योंकि रुपय की कीमत गिर गई है माने लोहिया जी के जमाने में गरीब की एक दिन की आमंदनी जो ढ़ाई आना थी अब 2009 में वो ढ़ाई आना ही है अगर आप उसमें रुपय की कीमत के घटाओ को जोड़ दें तो वो 20 रुपय निकलता है माने देश वहीं खड़ा है जहां 1960 में था और गरीबी उससे जादा बढ़ी है इस देश अंगरेज जब देश छोड़ कर गए थे तो साड़े चार करोड़ लोग गरीब थे अब आजादी के 64, 62, 63 साल के बाद 84 करोड़ लोग गरीब है हम कहेंगे जी आबादी बढ़ गई इसलिए गरीबी बढ़ गई आबादी का भी हिसाब बताता हूँ जब अंगरेज भारत छोड़ कर गए थे तो हम 32 करोड़ थे अब हम 115 करोड़ हो गए हमारी आबादी साड़े तीन गुनी बढ़ गई तो गरीबी 3.5 गुनी बढ़नी चाहिए तो 12, 13 करोडों लोग गरीब होना चाहिए 84 करोड क्यों हो गए गरीबी 21 गुनी कैसे बढ़ गई आबादी तो साड़े 3.5 गुनी ही बढ़ी है गरीबी 21 गुनी क्यों बढ़ गई उसका एक ही जवाब है कि इस देश के नेताओं की लूट जो हो रही थी अंग्रेजों के जमाने में जो लूट रहे थे अंग्रेज वो अब 21 गुना जादा बढ़ गया है वो लूट जादा बढ़ गया है पहले 70 हजार करोल लूटते थे अब 20 लाग करोल लूट रहे हैं असलिए गरीबी बढ़ गया हर वो देश गरीब होता है जिसकी लूट होती है और ये मैं नहीं कहता राजीव दिखशित नहीं कहता ये बात राजीव गांदी ने कही है कि लूट कितनी है इस देश आप सभी जानते है राजीव गांदी हैं प्रधान मंतरी बनने के बाद 1984 में एक बात कही थी कि मैं जब दिल्ली से एक रुपिया किसी गरीब आदमी के विकास के लिए भेजता हूँ तो उसके पास सिर्फ पंद्रे पैसा पहुँचता है माने 85 पैसा लूट लिया जाता है बीच में ही और वो लूट खोर कौन है तो उन्होंने कहा था कि हम सत्ता के दलाल और हमारे अधिकारी यही लूट रहे हैं इस देश को अब ये बात कही थी 1984 में जब रष्टाचार कम था घोटाले बाजी कम थी अब 2009 आ गया जब रष्टाचार और चरम पर पहुँच गया घोटाले बाजी और चरम पर पहुँच गई तो मुझे तो ये लगता है कि उस समय एक रुपए में से 15 पैसा पहुँचता था गरीबों तक अब तो एक रुपए में शायद 10 पैसा भी नहीं पहुचता होगा गरीबों तक हो सकता पांच पैसा भी नहीं पहुचता होगा तो जाता कहा है ये पैसा हम तो इंकम टैक्स में दे रहे हैं हम तो सेंट्फल एकसाइज में दे रहे हैं वो सब बड़ा हुआ टेक्स का पैसा हम दे रहे हैं, कभी हमने कमी नहीं की, लेकिन वो पैसा जा कहा रहा है, विकास तो हो नहीं रहा है, आज़ादी के 62-63 साल के बाद भी ढ़ाई लाग गाउं में पीने का पानी नहीं है, 21 करोड परिवार हैं इस देश के गाउं में रहते उद्योग नहीं हैं, व्यापार नहीं हैं, गाउं उजड रहे हैं, लोग भाग कर शहर में आ रहे हैं, और शहर में आकर क्या जीवन बिता रहे हैं, जो गाउं में रहने वाले बेरोजगार लोग थे वो शहर में आकर नौकरी की तलाश में जुगी जौपडियों में अप से जादा शहर हमारा फुट पाथों पर सोता है जुगी जौंपडियों में सोता है उन जौंपडियों में लोग रहते हैं जहां बारिश का पानी टप टप टपकता रहता है उन जुगी जौंपडियों में लोग रहते हैं जहां कीचड में कीले बिलबिलाते रहते हैं उन जुगी जॉंपडियों में रहने वाला है कौन तो पता चला गाउं का विस्थापित किसान मजदूर कारीगर जिसको गाउं में कोई काम नहीं मिला वो शहर में आ गया कुछ रिक्षा चलाने के लिए रहड़ी लगाने के लिए वो ही है जो रहता है और आज़ादी के बाद इसकी संख्या लगाता और बढ़ रही है कम नहीं हो रही है इसका माने विकास कहां हो रहा है मैंने तो देखा है कि आजादी के 62-63 साल में विकास अगर हुआ है तो नेता और अधिकारियों के घरों में हुआ है उनके परिवारों में हुआ है देश में नहीं हुआ है मैंने हिंदुस्तान के कुछ नेता और अधिकारियों की जनम कुंडली बनाई है जनम कुंडली से मतलब वो नहीं होरोस्कोप जो जोतिशी बनाते मुझे नहीं आता जोतिश ग्यान मैंने तो दूसरी जनम कुंडली बनाई है वो ये कि ये व्यक्ति नेता बनने से पहले इसके घर में क्या था और नेता होने के बाद क्या हो गया अधिकारी का इस पद पर आने से पहले कितना धन संपत्ति था होने के बाद क्या हो गया अभी तक लगबग 420 नेताओं की जनम कुंडली तयार हुई है अब ये संख्याई ऐसी है तो मैं करूं क्या उसका लगबग 420 नेताओं की जनम कुंडली तयार हुई है एक-एक नेता की एक छोटी सी जानकरी देना चाहता हूं वो ये 20 साल पहले किसी के पास भी टूटी साइकल नहीं थी घर में और इतने पैसे नहीं थे कि वो चाय पी सकें अपने जेब से पैसे निकाल कर और आज 20 साल के बाद एक-एक के पास 20 हजार करूर से ज़्यादा की संपति मैं बिना नाम लिए कहना चाहता हूँ आपको आप सब होशे आ रहे हैं तुरंट समझ जाएंगे महाराश्ट में एक नेता है जिसके पास 20 साल पहले फूटी कौडी नहीं थी अगर पुणे से बंबई आना हो तो बसका किराया नहीं था उस नेता के पास आज उस नेता के पास बंबई से पूना के बीच की हजारों एकड और लाखों एकड जमीन है अकेले एक नेता के पास हजारों लाखों एकड जमीन एक व्यक्ति के पास 20 साल पहले एक नेता था मुम्बई में दादर Burchेशन पर भाजी पाला बेचता था भाजी पाला समझते पालाक में थी वगरा वगरा आज उसकी संपत्ती खाली मुम्बई में 28,000 करोड की है सिर्फ मुम्बई 20 साल पहले एक नेता था नासिक में जो सिनेमा का टिकट ब्लेक किया करता था आज उसकी प्रॉपरटी 22,000 करोल की है महाराष्ट सभी राज्यों में नेताओं का ये हाथ मेरा जन्म उत्तर प्रदेश का है वहाँ थोड़े दिन पहले एक अधिकारी पकड़ा गया CBI के चंगुल में आया जो उत्तर प्रदेश सरकार का चीफ सेक्रेटरी रह चुका है अखंड प्रताप सिंग उसके घर में छापा पड़ा 480 करोल रुपई की संपत्ति निकले मैंने अखंड प्रताप सिंग का वो यूपी केडर का आईएस केडर का अधिकारी रहा तो केडर की फस्ट पोस्टिंग से लास्ट पोस्टिंग तक की पूरी तंखा जोड़ दी मैंने वो 84 लाख रुपई बैठती है उसके पास 480 करोल की संपत्ति कहां से है और 84 लाख की जो तंखा बैठती है उसमें बीवी बच्चों का खर्चा पढ़ने का पढ़ने का रहने का कुछ तो हुआ होगा अब उसकी संपत्ति 480 करोड कहां से बैठती है ऐसे अधिकारी और ऐसे नेता एक दो नहीं है हजारों में है और हमने अंदाजा लगाया है हमारे देश में एक Research and Analysis विंकर के संस्था है एक CBI नाम की संस्था है एक Enforcement Department है इन सब के मिले जुले आंकणों से अंदाजा लगाया है लगबग 80,000 ऐसे नेता और अधिकारी हैं जिनोंने लाखों करोडों रुपए लूटा है इस देश का और लूट कर भारत में नहीं विदेशों में जमा कर रखा सुइस बैंकों में जमा कर रखा सुइस बैंक के अधिकारीों का एक Association है वो बताते हैं कि भारत के नेता और अधिकारीों का उनके यहां 75 लाख करोडों रुपए जमाए सुइस बैंक के अलावा दूसरे देश है दुनिया में जहां पर टेक्स हैवन्स कहा जाता है जहां इंकम टेक्स नहीं लगता वहां 35 लाख करोडों जमाए कुल मिलाकर 110 लाख करोडों रुपए लूट लिया इन नेता और अधिकारीों ने मिलकर पिछले 62-63 साल अब समझ में आता है कि आप जो टेक्स का पैसा देते हैं मैं जो टेक्स का पैसा देता हूँ वो विकास में नहीं लगता वो नेताओं की तिजोरियां भरता है अधिकारीों की तिजोरियां भरता है और नेता और अधिकारी इतने हरामी हैं कि किसी भी इस्तरपन नीचे उतर कर आपके पैसे को लूट सकते हैं इतने हराम हैं आप तो मद्यप्रदेश के रहवासी हैं, नागरिक हैं इस मद्यप्रदेश में बहुत दिन पहले एक दुरगटना हुई थी भोपाल में गैस कांड हुआ था, उसमें सत्रे हजार लोग मर गए थे सुप्रीम कोट ने कमपनी के ऊपर मुकदमा करके कुछ पैसे बसूले थे पंद्रे सो करोल रुपए और बांटने का आदेश दिया था सभी नागरिकों को जिनके घर में म्रत्य हुई है, ये नेता और अधिकारी उसे भी खा गए है आप कलपना कर सकते हो, हमारे देश के नेता और अधिकारी किसी का कफन बेच के भी खा सकते हैं इतने निकरष्ट और नराधम किसम के लोग हैं पूरी दुनिया में इतने भ्रष्ट, इतने हरामी, इतने नराधम, अधिकारी और नेता शायदी किसी देश में बिलेंगे जो इस भारत देश में दुनिया में समय समय पर सर्वे होते रहते अभी थोड़े दिन पहले एक सर्वेक्षन हुआ पता किया गया कि दुनिया में 200 देश हैं किस देश की नौकरशाही किस देश के अधिकारी सबसे ज़्यादा भरष्ट है और दुनिया का सबसे बड़ा देश है भारत जहां के अधिकारी है और सबसे ज़्यादा बेईमान सबसे ज़्यादा निकम में वो मैंनी कहता अंतराश्विय सर्वे की संस्था कहती है लूट रहे हैं खसोट रहे हैं इस देश को ले जाके धंजमा कर रहे हैं विदेशी बैंकों में अब ये लूट अगर इसी तरह से चलेगी तो देश तो गरीब ही होगा और देश में नीतियां और कानून अगर ऐसे बनेंगे जो अंग्रेजों की जमाने में थे तो कुछ लोग तो अमीर हो जाएंगे और अमीर और अमीर और अमीर और कुछ लोग तो भेंकर गरीब और भेंकर गरीब भेंकर गरीब हो जाएंगे इसी देश में मुझे बहुत अफसोस है ये कहते हुए 12 सरकार की कुछ नीतियां है एक नीती का नाम है उधारी करण एक का नाम है वैश्वी करण एक का नाम है नीजी करण पिजले 1991 से इस देश में चल रही है 2009 तक इन नीतियों का क्या असर हुआ है उसका मैं थोड़ा अध्यन कर रहा हूँ तो पता चला कि नीतियों का जो सबसे बुरा असर हुआ है वो ये कि जो अमीर थे वो और अमीर हो गए जो गरीब थे और गरीब हो गए मैं एक ही उधारन से कहता हूँ कि उधारी करण और वैश्वी करण का सबसे बड़ा फाइदा अगर उठाया तो टाटा अबिरला डालमिया धिरूबाई अमबानी ये वगरा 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 इन लोगों ने उठाया और इनकी आमंदनी कितनी बढ़ गई है एक आदमी है मुकेश अमबानी और एक है अनिल अमबानी अभी थोड़े दिन पहले आपने अखवारों में पढ़ा होगा समाचार में सुना होगा कि इस मुकेश अमबानी नाम के व्यक्ति ने अपनी बीबी के जनम दिन पर एक हवाई जहाज गिफ्ट कर दिया बीबी को 268 करोड रुपए का हवाई जहाज एक व्यक्ति अपनी बीबी को गिफ्ट में देता है और 84 करोड लोग एक दिन में 20 रुपए पर जिंदा रहते हैं ऐसी विद्रूपता हमको इसी भारत में दिखाई देती मुकेश अमबानी ने अपनी बीबी को गिफ्ट नहीं दिया 84 करोड लोगों के गाल पर कसकर तमाचा मारा है कि तुम इतनी गरीबी और जरहालत में हो और मैं देखो कहां पहुँच गया उस मुकेश अमबानी की आमंदनी मैंने निकाली थी एक मिनट की आमंदनी उसकी 20 हजार रुपए है एक मिनट की और भारत में 84 करोड लोगों की एक दिन की आमंदनी 20 रुपए से कम है ऐसा देश हमने बनाया है ये देश अभी नहीं बरदाश्ट होता ये नहीं चलेगा अभी और चलना नहीं चाहिए इस व्यवस्था को इस देश में अब तो कोई बड़ी करांती होनी ही चाहिए इस देश में कोई बगावत होनी ही चाहिए मुझे तो कभी कभी लगता है कि आठारे सो सतावन से बड़ी कोई करांती होनी चाहिए क्योंकि उस समय तो हम गोरे अंग्रेजों के खिलाफ लड़ रहे थे अब हमको काले अंग्रेजों के खिलाफ लड़ना है इसलिए लड़ाई थोड़ी जादा बड़ी होगी और गंभीर होगी पहले तो विदेशी थे हमें दिखाई देता था ये बाहर से आये हैं लुटे रहे हैं अब तो हमारे ही भाई बहन हैं हमारे ही जैसे हैं देखने में रंग भी हमारे जैसा कपड़े भी हमारे ही जैसे वो ही लूट कोर हो गए उन से लड़ना थोड़ा मुश्किल होता है घर के भाई से लड़ना थोड़ा मुश्किल होता है बाहर के दुश्मन बनाए आजादी की लड़ाई हुई 1857 की साड़े चार करोड भारतवासी लड़े थे उसमें हमारी कोशिश है कि पाँच करोड भारतवासी तैयार हूँ अब इस नड़ी लड़ाई लड़ने के लिए कम से कम इस प्रयास में हम सब हैं हम लड़ाई लड़ना चाहते हैं और क्या लड़ाई लड़ना चाहते हैं कि सारी व्यवस्थाओं को बदल देना है जो हमारे देश में अंग्रेजों के समय से चल रही हैं लूट की व्यवस्थाएं सबसे पहला काम हम क्या करना चाहते हैं भारत अवाविमान का जो संगठन हमने खड़ा किया है और इसको तेजी से आगे बढ़ाने का प्रयास जो हम कर रहे हैं उसका पहला काम जो हम करना चाहते है वो यही कि 62-63 साल इन काले अंग्रेजों ने जो भारत को लूटा है और भारत का पैसा विदेशी बैंकों में जमा किया है। सबसे पहले इस पैसे को हम वापस लाना चाहते हैं इस देशें। आप बोलेंगे क्या ये हो सकता है? हाँ हो सकता है। मुश्किल नहीं हैं, असंबव नहीं है। करने वाला संकल्प अगर बड़ा है तो दुनिया में कोई काम मुश्किल और असंबव नहीं है। मैंने तो दुनिया के देशों का इतिहास पड़ा है। एकदम से असंबव लगने वाली चीज़ें संबव हुई हैं दुनिया में। एक जमाना था जब कोई सोचता नहीं था कि पूरवी जर्मनी और पश्चिमी जर्मनी दोनों मिलकर एक हो जाएंगे वो हो गए। एक जमाना था जो दुनिया के लोग सफणा नहीं देखते थे कि सोवियत संग जैसा मजबूत देश खंड खंड टूट जाएगा तूट गया। एक जमाना था कि दुनिया में कोई सोच नहीं सब्सक्राव कि कम्यूनिजम का कोई पराभव हो जाएगा वो हो गया। ऐसी असंबव चीज़ें अगर दुनिया में हो रही है एक जमाना था मैंने तो यूरोप में बहुत अभ्यास किया यूरोप के देशों का इतिहास का उनकी परंपरा सब बिता का यूरोप के सभी देश एक दूसरे के कटर विरोधी है जर्मनी फ्रांस को पसंद नहीं करता फ्रांस जर्मनी को पसंद नहीं करता जर्मनी और फ्रांस मिलके ब्रिटेन को पसंद नहीं करते डेनमार्क नीदर लेंड को पसंद नहीं करता वो उनको पसंद नहीं करता एक दूसरे के कटर खिलाफ देश है लेकिन अब सब एक हो गए हैं और उन्होंने एक करंसी बना ली है जिसका नाम है यूरो डॉलर जो कभी सपना नहीं था कि 24 देश मिलकर एक करंसी बना सकते हैं वो हो गया अब वो 24 देश मिलकर एक मारकेट बना रहा है Common European Market फिर Common European Parliament बना रहा है common European force बना रहे हैं पुलिस बना रहे हैं ये सब असंबव से होने वाले काम हो रहे हैं तो भारत में भी कुछ असंबव से दिखने वाले काम संबव हो सकते हैं और वो यही काम है कि शहीदों ने जो सपने देखे हैं और जो आदर्श के लिए बलिदान किये हैं वो हम पूरा कर पाएं इस देश में, ऐसा ही हमारा भी सपना है, हम इस व्यवस्था को बदलना चाहते हैं, हमारी इस बात की कोई तमना नहीं है, कि सत्ता में कौन आए कौन जाए, बीजे पी आए, कॉंग्रेस चली जाए, कॉंग्रेस आए, जनता दल चला जाए, जनता दल बदलने से देश में कुछ नहीं हुआ, 62 साल हमने करके देख लिया, बस इतना ही हुआ, एक नागनात, दूसरा सांपनात, दसा दोनों नहीं इस देश की जनता, कुछ नहीं हुआ, सत्ता परिवर्दर, अच्छे लोगों को भी हमने देख लिया, उच्छ व्यवस्था में बिठा कर, वो भी कुछ नहीं कर पाए, डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम जैसा पवित्र आदमी इस देश का राश्रुपती हुआ, और पांच साल में देश की अर्थ व्यवस्था का एक प्रतिशत भी नहीं बदल पाया, मतलब क्या है, किसी अच्छे आदमी को अगर बुरी व्यवस्था में बिठा दोगे, तो वो भी कुछ नहीं कर सकता, एक बार डॉक्टर अब्दुलकलाम के साथ ये प्रश्न हुआ था, प्रश्न ये था, कि आप बहुत पवित्र आदमी हैं, बहुत इमंदर आदमी हैं, बहुत करमठ आदमी हैं, बहुत देश्मक्त आप राश्रवती भवन में चुन कर आए हैं, तो कम से कम अंग्रेजों के जमाने की कुछ वेवस्थाओं को बदल दीजे, तो क्या करना है, राश्रवती भवन को छोटा कर दीजे, साड़े तीन सो कमरे के घर में एक आदमी रहे, ये देश के 84 करोड लोगों का अपमान है जिनके पास रहने के लिए घर नहीं है, इस से बड़ा अपमान कुछ नहीं है, एक आदमी साड़े तीन सो कमरे के घर में रहे, और 84 करोड लोगों के ऊपर छट भी ना हो रहने के लिए इस तेश में, लेकिन डॉक्टर अब्दुलकलाम पाँच साल में भी ये काम नहीं कर पाए, वो साड़े तीन सो कमरे का घर अभी भी है राश्ट्रपती भवन के रूप, उस घर में रहने वाला तो एक है, उसका जाड़ू पोंचा लगाने वाले 900 करमचारी हैं, एक आदमी रहता है, 900 लोग उसकी सेवा में हाजिर है, खाना खाने वाला एक है, खाना बनाने वाले 24 हैं, कपड़ा पहनने वाला एक है, कपड़े धोने वाले 18 लोग हैं, और मैंने एक दिन सोचा था कि साड़े 300 कमरे के घर में एक आदमी कैसे रह सकता है, एक दिन एक कमरे में सोई, दूसरे दिन दूसरे में, तीसरे दिन तीसरे में, चौते दिन चौते में, तो भी पहले कमरे का नंबर एक साल के बाद आता है राश्रवती भवन की सुरक्षा में 900 गार्ड लगे हुए हैं दिल्ली पुलिस के 500 जवान लगे हुए हैं अधर सिक्योरिटी फोर्सिस के एक आदमी की सुरक्षा पर इतना खर्चा राश्रवती भवन का साल का खर्चा साड़े 300 करोड रुपए का है हिंदुस्तान के 84 करोड इतना खर्चा नहीं कर पाते पूरे साल में राश्रवती अकेला करता है क्या जरूरत है इसकी क्यों नहीं छोटा की आ जा सकता ये राश्रवती भवन क्यों नहीं अधिकारों में कमी लाई जा सकती क्यों सुरक्षा पर इतना फाल्टू कर जाए कहते हैं जी राश्रपती विशेश है तो हम सब मूर्ख हैं 115 करोड हम विशेश नहीं है वो एक ही आदमी विशेश है हम सब क्या अविशेश है जो लोग राश्रपती को चुन रहे हैं वो सब ऐसे ही हैं साधरन और राश्रपती जिन से चुन कर जा रहा है वो विशेश हो गया और राश्रपती का इखर्चा नहीं है प्रदान मंत्री का उप्रदान मंत्री का मानिज मंत्री का वित्य मंत्री का मंत्रियों का खर्चा हजारों करोड में है जितना विकास पे खर्च नहीं होता उत से जादा तो इन मंत्रियों और अधिकारियों पे खर्च होता है मैंने एक दिन पूरे हिसाब निकाले थे राज्य सरकारों के मंत्री, राज्य सरकारों के अधिकारी, राज्य सरकारों में MLA's, केंद्र सरकार के मंत्री, केंद्र सरकार के अधिकारी और केंद्र सरकार के MPs, इनका पूरा साल का खर्चा 3,21,000 करोड का है, और हमारे लोगों के विकास का साल भर का खर्चा मुश्किल से एक लाख करोड रुपए का है लोगों पे खर्चा एक लाख करोड करोड के कंदों पर क्या जरूरत है इसको तो उठाकर फेक देना ही पड़ेगा इस व्यवस्था को तो अब बदल देना ही पड़ेगा बहुत दर्द दिया है इस व्यवस्था ने बहुत दुख दिया है, बहुत तकलीफ दी है अब जादा दिन हमसे बरदाश्ट नहीं होता क्योंकि बरदाश्ट की भी एक सीमा होती वो सीमा अब लोगों की तूट रही है धीरज लोगों का तूट रहा है अब इसलिए लोगों का संगठन बने ताकत खड़ी हो इस व्यवस्था को बदलने के लिए हम वही कोशिश कर रहे हैं भारत स्वाविमान की तरफ से और पहला प्रयास हमारा ये है कि लूट का पैसा जो नेताओं ने रखा है अपने नाम से ये भारत में वापस आए आप बोलेंगे कैसे आएगा चार रास्ते हैं इसके आने के पहला रास्ता है संसत के द्वारा प्रस्ताओ पारित करा के इस पैसे को लाया जाए संसत में प्रस्ताओ क्या कराना है एक लाइन का प्रस्ताओ कराना है कि जो धन भारत के नेताओं ने लूटा है पिछले 62-63 साल में वो धन भारत की राश्ट्रिय संपत्ती है और राश्ट्रिय संपत्ती के लिए नियम ये है कि वो राश्ट्र की बैंकों में ही रखी जा सकती है विदेशी बैंकों में रखना उसके लिए कानूनन अपराद है तो हम संसद से ये प्रस्ताव पारित कराना चाहते हैं इसके लिए परमपुजनी स्वामी जी रात दिन प्रयास कर रहे हैं आज सवेरे मेरी फोन पर उनसे आदा घंटे चर्चा हुई इस विशे पर बहुत सारे MPs से बात चल रही है प्रदानमंत्री से भी बाते हो रही हैं अलग-अलग लोगों से बाते हो रही हैं किसी भी तरह से ये संसद में प्रस्ताव आए और ये प्रस्ताव जिस दिन संसद में आएगा तो आपको सूचना होगी जानकारी होगी आप जरूर देखना टेलिवीजन पर और आप ये देखना कि इस प्रस्ताव का विरोध कौन-कौन हरामी नेता कर रहा है जो विरोध करेगा पक्की बात है हरामी वही है ब्रश्टा चारी वही है धन उसी का है वही ना विरोध करेगा और कौन करेगा जब हमको पता चल जाएगा कि ये ये विरोध कर रहे हैं प्रस्ताव का तो हमारा संकल्प है कि हम उनके चुनाओ छेतर में जाएंगे और उनकी सारी पोल खोलेंगे कि 20 साल पहले इनके पास तूटी साइकल नहीं थी बाप दादों का छोड़ा हुआ एक रुपिया नहीं था आज हजारों करोड इन्होंने स्विस बेंक में रखा आया कहा से और चुनाओ छेतर में जब उनकी पोल खोलेगी तो लोग खुद ही उनको सजा दे देंगे हमारी तो कोशिश है कि इस रास्ते में रोड़ा अठकाने वाले किसी भी नेता को छोड़ने वाले नहीं है हम अंग्रेजों को नहीं छोड़ा तो इनको कैसे छोड़ देंगे और इनके लिए कड़े कानून की वेवस्था है क्या होना है स्वामी जी कहते हैं कि बिजली के तार से उल्टा लटकाएंगे और नीचे आग जलाकर उसमें मिर्ची का पाउडर जोगेंगे होगा आप और मैं जब एक साथ मिलकर खड़े होंगे तो सच होगा जब अंग्रेजों को भगाने का सपना सच हुआ जब अंग्रेजों को भगाने का सपना सच हुआ तो इन काले अंग्रेजों को भगाने का सपना सच होगा बस कुछ समय का फेर है वो दो महीने, चार महीने, छे महीने, साल, दो साल, दो साल से ज़्यादा नहीं क्योंकि भारत स्वाविमान का संकल्प है कि सब कुछ दो साल में कर देना है अनंत काल के लिए इसको लटका कर नहीं रखना है संसद में अगर नेता मान जाएं प्रस्ताव पारित हो जाएं कानून बन जाएं तो स्विर्जरलेंड से ये पैसा चुपचा पा जाएगा और दूसरी बैंकों से आ जाएगा 110 लाग करोड़ और अगर संसद से नहीं हो पाया किसी कारण से तो हमारी दूसरी तैयारी है और वो तैयारी ये है कि अगर ये वरतमान संसद हमारे इस रास्ते में रुकावट बनती है और हमारे सपने को पूरा होने से रोकती है तो पूरी संसद भवन को हम बदल देंगे और उसमें नए नेताओं को चुन कर लेके जाएंगे जो इस काम को कराएं हमारी तैयारी है कि देश में से साड़े 300 से पोने 400 MPs को जिता कर लाएंगे और इसे एक विशह पर संसद का प्रस्ताव पारित करवाएंगे ये भी तैयारी है और इससे भी आगे की तैयारी है 31 राजियों की विधान सभाएं रास्ते में रुकावट ना बने उन विधान सभाओं को भी बदल देंगे क्योंकि प्रजा तंत्र है लोग तंत्र है अब राजा शाही नहीं है कि राजा का लड़का भी राजा हो जाए और उसका भी लड़का राजा हो जाए लोगतंदर की शक्ति का उपयोग करें संसत से करवाना है ये काम बरतमान संसत करे नहीं तो नहीं संसत करे फिर उसके बाद तीसरा रास्ता है और वो रास्ता है सुप्रीम कोट हमारे देश में एक बार सुप्रीम कोट में एक मुकदमा आया था आपको याद दिलाता हूँ नरसिम्मर राव इस देश के प्रधान मंत्री थे उनके जमाने में एक यूरिया घोटाला हुआ 133 करोड रुपई का पेमेंट किया गया यूरिया का एक दाना भारत में नहीं आया जाँच हुई तो पता चला 133 करोड रुपई स्विस बैंक में जमा हो गया और जाँच हुई तो पता चला नरसिम्मर राव के बेटे के खजाने में जमा हो गया सुप्रीम कोट ने आदेश दिया कि जिसके खजाने में ये पैसा है उसकी गिरफतारी की जाए तो प्रधान मंतरी के बेटे की गिरफतारी हुई और वो जेल गया और आज भी जेल में है दूसरा आदेश सुप्रीम कोट ने दिया कि जिनके खजाने में ये पैसा है वो पैसा राष्ट की संपत्ती है उनकी व्यक्तिकत नहीं है वो पैसा वापस लाया जाए तो यहां से अधिकारियों की टीम गई सुड़जलेंड की बैंकों से 133 करोड रुपए निकाल कर सुप्रीम कोट में जमा किया गया अगर यूरिया घोटाले का पैसा वापस आ सकता है तो चारा घोटाले का भी आ सकता है बोफोर्स घोटाले का भी आ सकता है सारे घोटालों का पैसा वापस आ सकता है तो हम सुप्रीम कोट में सुप्रीम कोट के फैसले की याद दिलाते जोए ये काम करवाए और एक चौथा रास्ता है हमारे पास अंतर राश्ट्री अदालत में सुच्जर्लेंड के खिलाफ हम मकदमा करें क्योंकि सुच्जर्लेंड ने बड़ा अतियाचार किया है उन सब देशों के उपर जिनका पैसा उन्होंने अपने हां रखा हुआ है आप जानते हैं कितने चालाक लोग हैं सुच्जर्लेंड की बेंकों में जहां ये पैसा जमा होता है वो बैंक उस पर ब्याज नहीं देते जमा करने वालों को उल्टा जो जमा करता है उससे सर्विस चार्ज लेते और उस पैसे को सुर्जलेन की सरकार दूसरे देशों को करजे में बांट देती है और उस पर ब्याज लेकर अपना धंदा चलाते रहते हैं इतने चालाक लोग उनकी इस चालाकी को दुनिया में एक्सपोज करने की जरूरत है क्योंकि भारत जैसे पचास देशों के भरष्टाचारी लोगों का पैसा उनके हाँ जमा है उन पचासों देशों को हम इकठा करेंगे उनकी तरफ से अंतराश्वी अदालत में मुकदमा करेंगे और उस मुकदमे के फैसले के आधार पर इस पैसे को वापस लेंगे आप बोलेंगे ऐसा कभी हुआ है अभी हुआ है एक उधारन बताता हूँ अमेरिका नाम का एक देश है बराक ओबामा नाम का वहाँ एक राश्वपती चुनके आया उसने ये काम किया बराक ओबामा ने अमरीका के 4,490 भरष्ट नेताओं का पैसा जो स्विस बैंक में पढ़ा था उसको वापस मंगा लिया अभी थोड़े दिन पहले उसके लिए बराक ओबामा ने अपनी संसद में एक ही प्रस्ताव पारित किया था कि अमरीका के इतिहास में जिन नेताओं ने ये पैसा लूट कर विदेशी बैंकों में रखा है वो अमरीका की संपत्ती है और सुड़े लेंड की सरकार ने 470 अरब डॉलर अभी अमेरिका को वापस दिया है तो अगर अमेरिका ये कर सकता है तो भारत क्यों नहीं कर सकता अंतर इतना ही है कि अमेरिका में एक बराक ओमामा आ गया है भारत में बराक ओमामा कोई आ जाएगा आने वाले समय में क्योंकि भारत माता की विशेष्टा है कि जब जरूरत पढ़ती है ऐसे सपूतों को जनम देती है ये धरती जरूरत पढ़ी तो सरदार पटेल को जनम दे दिया जरूरत पढ़ी तो भगत सींग उधम सींग को जनम दे दिया जरूरत पढ़ी तो जहांसी राई लक्षमवाई को जनम दे दिया अब फिर जरूरत है तो फिर ऐसा कोई सपूत निकलेगा और करेगा इस काम को ये विश्वास हमें है और ये पैसा आएगा हम तो कई बार ये भी सोचते हैं कि हम चाहें तो दादागिरी करके भी इस पैसे को ला सकते हैं सारे कानून एक तरफ दुनिया में है मुझे तो कभी-कभी एक मजाग सूचता है आपको कहने के लिए आप इस पे हसे नहीं बैठ जाएए चुक चाप थोड़ी देर में बात करिए कि भारत वासी अगर इकटे हो जाएं सब के सब और एकटे होके पेशाब भी कर देंगे तो सुच्जरलेंड बह जाएगा इतना छोटा सा देश आर्मी नहीँ है सुच्जरलेंड के पास आपको मालु में पुलिस नहीं है नेवल फोर्स नहीं है एर फोर्स नहीं है कुछ नहीं आप चाहें तो दादागिरी करके सारा पैसा ला सकते हैं और हम अकेले दादागिरी नहीं करेंगे पचास देश खड़े हो जाएंगे भागे का कहा सुर्जलेंड जाएगा कहा बेंके तो इसी दुनिया में हैं उनकी और अब इतना आसान है ये काम करना अंतर राश्विय संस्ता है उनाइटेड नैशन उसने प्रस्ताव पारित कर दिया है कि दुनिया के सब देश जिनके खाते सुर्जलेंड में हैं वो बंद करवाएं अपने खातों को पैसा लेके जाएं क्योंकि एक नई जानकरी मिली है वो ये कि जिन खातों में ब्रश्ट नेताओं का पैसा है उनी खातों में आतंकवादियों का भी पैसा है खाते एक ही है ये नई जानकरी अभी आई है उनाइटेड नैशन्स ने बताया और United Nations आतंकवाद के खिलाब बड़ा अभियान चला रहा है तो United Nations का कहना है कि वो सारे नेता आतंकवादी है जो धन को अपने अपने देश से लूट कर जमा कर रहे हैं स्विस बैंक में बस अंतर इतना है कि ये आर्थिक आतंकवादी है वो राजने तका तंकवादी है तो United Nations मदद करने को तैयार है हमारी हो सकता है ईश्वर की कोई योजना है वरना इतनी अनुकूलता कभी नहीं होती और ईश्वर की उस योजना में हम तो निमित मात रहें करवाने वाला और करने वाला तो कोई और है वो चाहता है कि भारत माता सुजलाम सुफलाम बने वो चाहता है कि भारत माता समरुदशाली बने वो चाहता है कि भारत माता फिर से विश्व गुरू बने वो चाहता है कि भारत का सम्मान फिर से दुनिया में हो इसलिए वो ये सब करवारा है तो ये पैसा तो आएगा आने के बाद क्या करना है उसकी पूरी योजना हमने बनाई है पूरा ब्लू प्रिंट तैयार किया है भारत स्वाविमान की तरफ से थोड़े दिन में हम देश के सामने वो जारी करें उसके कुछ बिन्दू आपसे जरूर कह सकता हूँ सबसे पहला हम क्या करेंगे ये 110 ला करोड आएगा इस में से सबसे पहला खर्चा करेंगे गाउं में उद्योग और व्यापार का विकास करने के लिए गाउं में कोई उद्योग नहीं है जो भी उद्योग है शहरों में है इसलिए गाउं के लोग भाग कर शहर आते हैं और अपने जीवन जिन्दगी में हमेशा दुख पाते हैं हम चाहते हैं कि गाउं में उद्योग लगें आप बोलेंगे क्या उद्योग गाउं में हो सकते हैं सौ ऐसे उद्योग हैं जो हर गाओं में हो सकते हैं आसानी से हो सकते हैं जैसे उदारंड से बताता हूं हिंदुस्तान के दो लाग से जादा गाओं में कपास पैदा होती है कपास से चर्खा चलाने का काम हर गाओं में हो सकता है उसमें बिजली नहीं लगती है उसमें पानी नहीं लगता बस हाथ की महनत लगती है अगर दो लाग गाउं में चरखा चलाने का काम शुरू हो जाए तो सारी कपास का सूत हम गाउं में ही बना सकते है और फिर सूत से कपड़ा बुनने का काम भी गाउं में हो सकता है क्योंकि कपड़ा बुनने में भी बिजली नहीं लगती पानी नहीं लगता वो हाथ का ही खेले पूरा और एक दिन मैने हिसाब निकाला कि दो लाक गाओं में सूत बनना शुरू हो जाए उस सूत का कपड़ा बनना शुरू हो जाए वो कपड़ा पहनना हम शुरू कर दें तो इसके लिए भारत स्वाविमान ने पहला कदम उठाया कि भारत स्वाविमान के सभी कारिकरताओं को हाथ से बना हाथ से बना खादी का कपड़ा अब पहनना ही होगा क्योंकि परम पुझनी स्वामी जी ने खुद खादी पहनना अब शुरू कर दिया हम दूसरों से कहें तो पहले हम करें और ये काम जब हम शुरू करेंगे तो करोडों हिंदुस्तानी हमें देख कर शुरू करेंगे खादी की बिक्री अभी पूरे देश में सिर्फ एक करोड़ लोगों के द्वारा होती है वो दो करोड़ हो जाएं पांच करोड़ हो जाएं दस करोड़ हो जाएं तो रोजगार उतना ही बढ़ता जाएगा मैंने एक दिन हिसाब निकाला पंद्रे करोड लोगों को रोजगार गाउं में ही मिल सकता है खाली खादी का कपड़ा पहनने और उसका उप्योग करने मातल से ये एक बड़ा उद्योग हर गाउं में हो सकता है दूसरा उद्योग क्या हो सकता है हर गाउं में सरसों पैदा होती है तिल पैदा होता है नारियल पैदा होता है माने तेल की विवस्था सारी गाउं में हो सकती है जहां सरसों पैदा हो सकती है वहां तेल निकल सकता है जहां नारियल पैदा होता है वहां तेल निकल सकता है तो तेल निकालने के सारे केंद्र गाउं में ही चलेंगे शहर में आकर तेल बिक्येगा आप बोलेंगे तेल कैसे निकालते हैं पुराने जमाने में कोलू होता था ना उससे तेल निकलता था अभी भी हो सकता है बेल की विवस्था करनी पड़ेगी और बेल की विवस्था करने के लिए गाय को जिंदा रखना पड़ेगा बस इतनी सी बात है बेल तो अभी भी हो जाएंगे कोलू तो अभी भी चल जाएंगे और कोलू का निकाला हुआ तेल हजार गुना क्वालिटी में अच्छा होता है ये जो मशीन से निकाले हुए तेल की तुलनाम क्योंकि मशीनों से जो तेल निकलता है उसमें बिजली इस्तेमाल होती है घरशन बहुत तेज होता है तेल की सारी पॉस्टिकता उसमें जल जाती है क्योंकि तापमान बड़ा हो जाता है कोलू से धीरे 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 तेल निकलता है उसकी पॉस्टिक ता बरकरार रहती है और हमने तो परिक्षन कर लिया है कोलू का तेल कोई भी आदमी खाए कभी हरट अटेक होने की संभावना नहीं कभी ट्राइगलिसराइट्स बढ़ने की संभावना नहीं कभी कॉलेस्टरॉल बढ़ने की संभावना नहीं तेल का बाजार 56,000 करोड का है और इस बाजार में हम हिंदुस्तान के लाखों गाउं को लगा सकते हैं फिर इसी तरह से घी है देशी गाए का घी, भैस के दूद का घी ये सब गाउं में निकालने का काम हो सकता है घी निकालना ऐसी कौन सी टेक्नालोजी है जो किसी को नहीं मालू दूद को दही बनाओ, दही का मठा बनाओ, मक्षन निकालो, गरम करो, घी बनाओ यूरोप में किसी को नहीं आता है, हमें तो आता है, घर-गर में आता है तो घी निकालने का उद्योग, तेल का उद्योग, सूत का उद्योग, सूती कपड़े का उद्योग, फिर गाउं में गेहूं पैदा होता है, गेहूं से आटा हर गाउं में बन सकता है, चक्की हाथ की अगर चलवादे हिंदुस्तान के करोडों घरों में, तो आटा जो तयार होगा उससे ज़्यादा पॉस्टिक आटा मिल नहीं सकता आपको जिन माताओं ने चक्की का पिसा हुआ आटा खाया है किसी भी मां को बच्चे का जनम करने के लिए सरजरी नहीं करानी पड़ी है सिजेरियन नहीं कराना पड़ा है ये हमारा इतिहास है आज़ादी के बाद का चक्की चल सकती है क्यों नहीं चल सकती है और चक्की चलाके हम अपने पेट कम कर सकते हैं शरीर को कम कर सकते हैं शुद्ध आटे की पूर्ती हो सकते है इसी तरह से भारत में 90 हजार गाओं हैं जहां आलू पैदा होता है तो जिन ग सार गाओं में टमाटर पैदा होता है इस देश में जिन गाओं में टमाटर पैदा हो सकता है वहां टमाटर की चटनी बनाने का उद्योग हो सकता है लाक से जादा गाओं हैं जहां आम की बिन बिन किसमें पैदा होती हैं आम का अचार बनाने का काम उन सब गाओं में हो सकता ह पापड है बड़ी है ये सब बनाने का काम गाउं गाउं में हो सकता है तो ये सौ तरह के उद्योग गाउं में हमें लगाने है अब इन उद्योगों को लगाने के लिए पूजी चाहिए ये पूजी उस पैसे में से हम निकालना चाहते हैं जो स्विस बैंक से वापस आए और ये उद्योगों को लगाने के बाद जो बचेगा पैसा उसमें हम बिजली की विवस्था करना चाहते हैं बारत में लगबग धाई लाग गाओं हैं जहां बिजली अभी चाहिए हमने उसकी योजना बनाई है दस-दस गाओं के छोटे समूँ बनाएं और एक मेगा वाट का छोटा बिजली घर बनाएं जिसमें बिजली की खपत हो पूरी की पूरी बिजली का नुकसान हो कम से कम अभी हमारे देश में क्या होता है बिजली बनती है हजार मेगा वाट के पावर स्टेशन पंद्रे सो मेगा वाट के पावर स्टेशन अब हजार मेगा वाट की बिजली बनाएंगे तो उसका वोल्टेज 11, 12, 13,000 पर होगा अब 11,000 वोल्टेज को इस्तेमाल तो कर नहीं सकते घरों में तो step down करना पड़ता है और 110 वोल्ट तक लाने के लिए सारी उर्जा को नश्ट करना पड़ता है Fall 2 में हमारी 35 प्रतिशत बिजली बरबाद होती है इस बरबादी को हम रोकना चाहते हमारा ये कहना है कि घरों में इस्तेमाल होने वाली बिजली जो 110 वोल्ट की है उसके लिए छोटे पावर स्टेशन हो कारखानों में स्तेमाल होने वाली बिजली जो हाई वोल्टेज की है उसके पावर स्टेशन अलग कर दो दोनों को अलग अलग करो decentralize करो तो फालतू बिजली खराब न हो और जितनी बिजली हम बचत करेंगे वो ही पैदा हो जाएगे और एक मेगा वाट के बिजली घर को बनाने में साड़े चार करोड का खरचा आता है, एक लाख बिजली घर भी हम लगाएंगे, तो साड़े चार लाख करोड का खरचा है और हमारे पास 110 लाख करोड का फंड है हो सकता है फिर सड़क बनाने का काम हो सकता है फिर होस्पिटल हर गाओं में हो डॉक्टर हर गाओं में हो दवा हर गाओं में मिले मैंने तो एक दिन सोचा था कि भारत के एक एक गाउं के पास इतना पैसा हो सकता है कि वो IPS पुलिस अधिकारी को गाउं का चौकीदार बना के रख सकते हैं इतना पैसा एक एक गाउं के पास हो सकता है इस पैसे से विकास करेंगे हम और मैंने एक दिन ये सब हिसाब जोड़ा तो पता चला कि मात्र 50,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 किसी को tax लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, और इस देश की पूरी अर्थ व्यवस्था को zero tax बनाएं। अंग्रेजों ने जो tax लगाए हैं, वो अब हम नहीं लगाएंगे, कोई tax की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि tax से जितना पैसा आता है, वो तो विदेशी पैसे को भारत में ले आएं, उसके ब्याज से ही आ जाता है, जरूरत क्या है, और tax जैसे ही खतम होंगे, महंगाई अपने आप खतम हो जाएगी, आपको एक छोटी सी कलपना देता हूँ, सौ रुपई की चीज आपको आराम से तीस रुपई में मिल जाएगी, अगर सारे tax खतम हो जाएगा, पचास रुपई लीटर का जो पैट्रोल है ना, ये बारे तेरे रुपई लीटर में मिल जाएगा, पैथीस रुपई लीटर का डीजल है, साथ रुपई लीटर में मिल जाएगा, tax खतम होने के बाद, रसोई गैस का सिलिंडर जो साड़े तीन सो का है, वो पैतालीस रुपई का मिल जाएगा आपको, बस में आना और जाना करते हैं, अगर ग्वालियर से कहीं जाएं, सो रुपई का टिकेट लगे, तीस रुपई में ही पहुँच जाएंगा, रेल में भी वही होगा, हवाई जाज में भी वही होगा, आपके बच्चे पढ़ते हैं, इंजिनिरिंग में, मेडिकल में, सब का खर्चा सत्तर प्रतिशत कम हो जाएगा, मेंगाई सत्तर प्रतिशत एक दिन में खतम हो जाएगा, टेक्स विवस्था को हटाते, अब मेंगाई खम होगी, तो गरीबों के लिए रास्ते खुल जाएगा, आराम से उनकी जिन्दगी वो बिता पाएगा, और एक बड़ा काम होगा, इंकम टेक्स खतम जैसे ही होगा, सारा काला धन इस देश में सफेद हो जाएगा, एक जटके, अभी 36 लाग करोड का काला धन इस देश में है, जो बंद पड़ा है तिजोरियों में, फिर जब वो सफेद हो जाएगा, तो कोई उसको तिजोरियों में नहीं रखेगा, सारा धन बाहर आ जाएगा, या तो लोग बैंक में जमा करेंगे, या उसको खर्चे में डालेंगे, या उससे उद्द्योग और व्यापार करेंगे, तीनों ही स्थती में पैसा बाजार में घूमेगा, और 36 लाग करोड अगर हमें मिलता है एक जटके में, तो कटोरा लेकर भीक मांगने भारत को किसी देश के दरवाजे जाना नहीं पड़ेगा, देश का सारा विकास स्वावलम भी होगा, स्वदेश होगा, सबसे बड़ा कारण ये है कि नोट जितना बड़ा, उसके नकली होने की समभावना उतनी बड़ी, पाकिस्तान से नकली नोट आते हैं आप जानते हैं, पंदरे से बीस प्रतिशत करेंसी हमारी नकली हो चुकी है, ये सरकार कहती है, हर साल पाकिस्तान अठारे बीस हजार करोड की नकली करेंसी हमारे देश में डाल देता है, और जब भी नकली करेंसी पकड़ी जाती है, तो 1000 के नोट, 500 के और 100 के नोट पकड़े जाते हैं 50 का नोट आज तक नहीं पकड़ा गया जानते हैं क्यों एक बार मैंने एक CBI या दिकारी को पूछा था कि जब पाकिस्तानी एजेंटों को आप पकड़ते हैं नकली नोट के साथ तो उनसे पूछने में क्या पता चलता है तो उनका ये पता चलता है कि 1000 का नोट बनाना आसान है 500 का भी आसान है, 100 का भी आसान है 50 का नोट बनाने में 53 रुपया खर्च हो जाता है इसलिए पाकिस्तान नहीं बनाता 20 का नोट बनाने में तो देखें पाकिस्तान क्या करता तो नकली करेंसी कम हो जाएगी दूसरा फाइदा है कि रिश्वत कौन देगा फिर अभी दस करोड की रिश्वत देनी है तो हजार हजार के नोट ब्रीफ केस में भर के दे आते हैं फिर दस करोड की रिश्वत देनी है तो ट्रक भरके ले जाना पड़ेगा कौन देखे आएगा और कौन ले लेगा वो भी देखे रिश्वत खोरी कम हो जाएगी ब्रश्टाचार कम हो जाएगी और सबसे गंभीर बात ये है कि जब 84 करोड लोगों की एक दिन की आमंदनी 20 रुपए है इसका माने 84 प्रतिशत हमारी करिंसी 20 रुपए ही चाहिए हमको हजार की क्यों करिंसी चाहिए 84 करोड लोगों ने हजार का नोट नहीं देखा है अपनी जिंदगी में क्यों उनको हजार का नोट पकड़ाना उनको 20 की जरूरत है वो ही चाहिए तो करिंसी हमें छोटी रखने और एक काम हम करना चाहते है अंग्रेजों के जमाने के बनाए हुए अर्थवे वस्था के जो कानून है एक कानून है किसानों के लिए जो इस देश में लगा हुआ है कि कोई भी किसान अपनी फसल का भाव खुद तेह नहीं कर सकता सरकार के अधिकारी तेह करते है किसान अकेला है जो अपनी चीज का भाव तेह नहीं करता बाकी सब लोग अपनी चीज का भाव तेह करते है जूता बनाने वाला भी जूते का भाव खुत्ते करता है मैं जो यही कीमत पर बेचना किसान नहीं कर पाता क्योंकि अंग्रेजों का कानून है एगरी कल्चरल प्राइस कमीशन है वो कानून हम बदलना चाहते है किसान को अधिकार देना चाहते हैं वो अपनी फसल का भाव खुत्ते करे और फसल के भाव के निर्धारण में जो मानक हैं वो बदलना चाहते हैं अभी फसल का भाव जब तेह होता है ना तो जमीन की कीमत उसमें जोड़ी ही नहीं जाती जबकि वो जमीन करोड़ों रुपई की होती है अगर आप कहीं जमीन खरीदें उद्योग चलाएं बैंक से करज लें तो बैंक का ब्याज आप जोड़ लेते हैं किसान बिचारा वो भी नहीं जोड़ पाता क्यों नहीं जोड़ना चाहिए जैसे ही जमीन की कीमत आप जोड़ना शुरू करेंगे फसल का भाव बढ़ जाएगा किसान को ज़्यादा पैसा अपने आप मिल जाए इसी तरह के हम कुछ कानून और भी बदलना चाहते हैं हिंदुस्तान में अंग्रेजों के बनाई हुए नियाए के कानूने आईपीसी, सी आरपीसी, सी पीसी इने बदलना चाहते हैं क्योंकि आईपीसी, सी आरपीसी, सी पीसी की विवस्था ये है कि साड़े तीन करोड मुकदमे चल रहे हैं फैसला नहीं आ रहा है एक बार सुप्रीम कोट के एक चीफ जस्टिस महोदे को मैंने पूछा कि साड़े तीन करोड मुकदमों का फैसला कब आएगा तो उन्हेंन का अंग्रेजों के कानून अगर ऐसे ही चलेंगे ना वाधी जिंदा रहेगा ना प्रतिबादी जिंदा रहे अंग्रेजों के कानून ऐसे घंचकर हैं आप फैसला दे ही नहीं सकते, ये कानून हमें अटाने, कौन से कानून लाने है, भारत में पहले एक न्याय वेवस्था चलती थी, उसका एक नाम लेके उधारन देता हूँ, एक राजा था चंदरूप्त विक्रमा देते, बड़ा न्याय प्रिय था, उसके दरवार में एक बेटा था, एक मा कह रही थी मेरा बेटा है, दूसरी कह रही थी मेरा बेटा, दोनों जगड रही थी, राजा ने कहा तलवार ले आओ, आदा आदा काट दो, आदा इसको दे दो, आदा इसको दे दो, जैसे ही तलवार आई, तो असली मा चिलाने लगी, नहीं नहीं इस बे मुकदमे का फैसला दो मिनट में हो गया ये है भारतिय नियाए विवस्था अब इसी मुकदमे को आप CRPC IPC और CPPC में लेके आजाओं अंग्रेजी नियाए विवस्था में मैं आपको विनमरता पूरवक कह सकता हूँ 30 साल केस चलता रहेगा फैसला ही नहीं हो पाएगा असली मा कौन है नकली मा कौन है हो सकता है दोनों माताएं मर जाएं तो भी मुकदमा चलता ही रहेगा चलता ही रहेगा चलता ही रहेगा ये है अंग्रेजी नियाए विवस्था हमको ये नहीं चाहिए अंग्रेजी नियाए विवस्था हमको चाहिए तुरंत नियाए मिले और नि जानते हैं क्या है एक और उधारन से समझाता हूँ एक कानून है हमारे देश में वो ये कहता है कि गाये को डंडे से मत मारो मारो गे तो जेल हो जाएगी प्रिवेंशन ओफ एनिमल क्रुयलिटी एक्ट है डंडे से मारो जेल हो जाएगी लेकिन उस साई गाये की गर्दन काट दो और एक-एक मास की बोटी बेच दो उसकी कुछ नहीं होगा क्योंकि मास बेचने के लिए कतल खाना खोलने का इस देश में सबको अधिकार है अब गाये को डंडे से पीटो तो जेल हो जाएगी गर्दन से काटो तो मीट एक्सपोर्ट का आपको लाइसेंस मिल जाएगा ये न्याए ये तो अन्याए है बच्चे को जन्म लेने से पहले गर्वों में मार डालो तो गर्वपात है जन्म लेने के बाद मारो तो 302 का केस बनता है फासी हो जाती है और गर्वपात में मार डालो तो कुछ नहीं ये न्याए हमारे देश में एक कानून है बलातकार के खिलाफ किसी भी माँ बेहन बेटी का बलातकार हो तो माँ बेहन बेटी को सिद्ध करना पड़ता है कि बलातकार हुआ या नहीं जिसने किया उसको कुछ सिद्ध नहीं करना पड़ता है यह नहीं क्या करें इस व्यवस्ता को खतम करना है इसको चलाना नहीं है रखना नहीं है एक मिना परिणाम क्या हो रहा है कि जब बलातकारियों को सिद्ध नहीं करना है कि उन्होंने क्या किया जिसके उपर घटना घटित हुई है उसको सिद्ध करना है तो सारे बलातकारी छूटने ही वाले है और इस हिंदुस्तान में सो बलातकार के मुकदमे दर्ज होते है तो पांच को ही सजा होती है 95 छूट जाते हैं वो दुबारा किसी माँ बेहन बेटी की इज़त को तार-तार करते हैं ऐसा नयाय हमें नहीं चाहिए हमें संपूर नयाय चाहिए इसकी व्यवस्था हम लाना चाहते है इसी तरह हम सिक्षा व्यवस्था को बदलना चाहते है हमारी आज की सिक्षा व्यवस्था मैकॉले के समय की बनाई हुई है बहुत पुरानी है मैकولे ने अंग्रेजों के गुलामी के तंत्र को मजबूत करने के लिए कुछ कलर्क पैदा करने हैं इसके लिए ये सिक्षा व्यवस्था लाई थी मैकولे ने खुद अपने ड्राफ्ट में लिखा है कि गुलामी की व्यवस्था को पक्का करने के लिए अंग्रेज सरकार और भारतवासियों के बीच पुल का काम करने के लिए कुछ कलरकों की जरूरत है इसके लिए उन्होंने ये लाया इंडियन एजूकेशन एक्ट अब वही हम क्यों चला रहे हैं आजदी के 62-63 साल के बाद हमें तो गुलाम नहीं पैदा करने हमें तो कलरक प भाशा भी बदलनी है हम अभी अंग्रेजी में पढ़ते और पढ़ाते हैं जो दुनिया का कोई देश नहीं करता आजदी के बाद कोई भी देश ने गुलामी की भाशा को अपने हां नहीं ढोया भारत को छोड़ कर सभी देशों ने अपनी मात्र भाशा लाई अपने सब्सक्राइब देश नाम कि बिल्कुल पिद्धी सा देश है हमारे हिंदुस्तान के किसी महले के बराबर का है इतनी ही आवाधी है उस देन मार्क की वो देश इतना छोटा होकर अपनी पूरी पढ़ाई देश में कराता है इंजिनिरिंग डेनिश में होती है मेडिकल साइ पढ़ाई हिंदी में क्यों नहीं हो सकती, मैनेजमेंट की पढ़ाई हिंदी में क्यों नहीं हो सकती। चार्टेड एकाउंटेंसी की पढ़ाई हिंदी में क्यों नहीं हो सकती। तो कुछ लोग कुतरक देते हैं कि हिंदी में शब्दों की कमी है ऐसी कोई कमी नहीं है डैनिश भाषा के पास तो बिलकुल शब्द नहीं है उससे तो हजार गुना जादा हमारे पास है शब्दों की कोई कमी नहीं है शब्द कोश की कोई कमी है हमारे पास परियाफ्ट शब आपन्ग्रेजी तो भाषा पांचवी शताबदी से आई है उसके पहले तो कोई जानता नहीं उनका इतिहास क्या है दुनिया भर के देशों से खिचडी बना के एकट्टी की हुई है उन्होंने Latin से कुछ ले लिया, German से कुछ ले लिया, French में से कुछ ले लिया, Italian में से ले लिया, इस से ले लिया और बना दिया, हमको तो ये नहीं करना पड़ा संस्कृत में ऐसा घाल मिल करने की जरूरत नहीं पड़ी कभी इस देश को, करोणों साल से और जितना ज़्यादा शब्द संस्कृत में हो सकते हैं दुनिया की किसी भाषा में संभव नहीं है क्योंकि शब्द रूप और धात रूप यही एक भाषा में है करोणों शब्द अंग्रेजी में तो अकाल है शब्दों का सूरज को बोलने का सं के अलावा दूसरा शब्द नहीं अंग्रेजी के पास और हम अगर संस्कृत और हिंदी की बात करें तो दिनकर, दिवाकर, रवी, भासकर, मारतंड, 84 शब्द हैं हमारे पास एक शब्द हैं अंग्रेजों के पास मून वो अकेला है, एकलोता है और हम चंद्रमा के अगर शब्दों की गिंती शुरू करने तो वो 62-63 है एक शब्द है उनके पास वाटर, पानी और वो पानी चाहे नदी का हो, चाहे नाले का हो, चाहे तालाब का हो, चाहे कहीं का हो, वो एक ही है वाटर हमारे पास तो हर जगे के पानी के लिए अलग शब्द है नदी के पानी के लिए अलग, आकाश के पानी के लिए अलग, समुद्र के पानी के लिए अलग, तालाप के पानी के लिए अलग शब्दों का भंडार जितना बड़ा हमारे पास है, किसी के पास नहीं और जिस भाषा के पास शब्दों का भंडार हो वहाँ पाठिक्रम भी बहुत आसानी से बन सकते हैं पढ़ाए जा सकते हैं इसलिए हमें तो अंग्रेजी को छोड़ना ही है और ऐसे ही छोड़ना है जैसे अंग्रेजों को छोड़ा था अंग्रेजों को छोड़ दिया तो उनकी अंग्रेजी को छाती से क्यों लगा के घूमे जरूरत क्या है हमें तो नहीं जरूरत है आप बोलेंगे जी अंतर राश्री व्यापार करना है तो अंग्रेजी की जरूरत है कुछ जरूरत नहीं है जापान बिना अंग्रेजी जाने सीखे समझे अंतर राश्री व्यापार करता है जापान का प्रधान मंत्री भी अंग्रेजी नहीं जानता चप्रासी भी अंग्रेजी नहीं जानता सारी दुनिया में उनका माल बिकता है बिना अंग्रेजी के तो हमारा क्यों नहीं बिकेगा रूस बिना अंग्रेजी के इतना व्यापार कर सकता है जर्मनी बिना अंग्रेजी के इतना व्यापार कर सकता है आपको मालूम है इंजिनिरिंग के सबसे अच्छे सामन दुनिया में जर्मनी के ही है और वो बिना अंग्रेजी के कर रहा है फ्रांस वाले बिना अंग्रेजी के अपना काम चला सकते हैं नीदरलेंड वाले बिना अंग्रेजी के काम चला सकते हैं तो हम भी चला सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है हमके अपनी भाशा पे स्वाबिमान और गौरव करने की बात है कमी कुछ नहीं है हमारी भाश्म मुझे तो दुख होता है कि हम हिंदुस्तानी अंग्रेजी के चक्कर में फसके ना तो हिंदुस्तानी रह गए ना अंग्रेज बन पाए बीच में हो गई खिचडी हमारी कुछ आजकल अंग्रेजी पढ़े लिखे अद्कचरे लोगों के घरों में जब मैं जाता हूँ तो बड़ी हास्यास्वद इस्तधी देखता हूँ पिता जी का नाम राम दयाल माता जी का नाम गाहित्री देवी बेटे का नाम टिंकू अब राम दयाल और गाहित्री देवी का टिंकू कहां से आ गया यही समझ में नहीं आता है और जिनों ने बेटे का नाम टिंकु रखा उन से पूछता हूं तुमको मालूम है टिंकु का अर्थ क्या है तो उनको नहीं मालूम टिंकू का अर्थ होता है आवारा लड़का जो बाप की ना सुने मा की ना सुने वो अंग्रेजी में टिंकू होता है यहां अच्छे खासे लड़के को टिंकू टिंकू बोल बोल के आवारा बना रहे हैं क्या मूर्ख लोग हैं इस देश में पढ़े लिखे बेटी का नाम डिंपल, ट्विंकल, बबली, डबली, बबलू, डबलू, क्या मतलब है बबलू, डबलू, डिंकल, टिंपल नामों की कुछ कमी आ गई है क्या आकाल पढ़ गया इस देश में और ऐसे ऐसे मूर्ख लोग हैं इस देश में पढ़े लखे रॉप जाडने के लिए अंग्रेजी में बात करते हैं अंग्रेजी अंग्रेजी आती नहीं है उनको जितने लोगों को अंग्रेजी बोलते हैं मैंने सुना है निन्यान वे प्रतिशत गलत व्याकरण और गलत उचारण का उप्योग करते हैं फिर भी रॉब ज़ाडने के लिए बोलते रहते हैं शब्दों कार्थ नहीं मालूं फिर भी बोलते रहते हैं कभी-कभी चला जाता हूं किसी के घर में तो कहते हैं ओ राजीव दिक्षित, she is my missus तो मैं पूछता हूं, really, she is your missus क्योंकि उनको मिस्स कार्थ ही नहीं मालूं बोल रहे हैं, मिस्स किसी की धरम पत्ती कहते हैं, he is my mister मैं पूछता हूं, really, he is your mister क्योंकि मिस्स कार्थ नहीं मालूं ये मिस्स और मिस्टर अंग्रेज सब्विता में से पैदा हुए दो शब्द है हर सब्विता की अपनी कोई विशेष्टा होती है ऐसे ही अंग्रेजों की एक विशेष्टा है और वो विशेष्टा है extra marital affairs पर इस्त्री गमन, पर पुरुष गमन इंग्लेंड में कोई ऐसा नहीं मिलेगा पुरुष जिसके 20-30 महिलाओं से कम से संबंद रहे हो और एक महिला नहीं मिलेगी जिसके 20-30 पुरुष से कम से संबंद रहे हो वो एक से संतुष्ट हो इनको 20 यों लगते हैं मेरे बहुत दोस्त हैं यूरोप में 30-30 शादियां की हैं और 31 वी करने को तया है सवेरे शादी शाम को तलाग फिर दूसरी शादी फिर शाम को तलाग क्योंकि भरोसा ही नहीं है दोनों को एक दूसरे पर क्योंकि शादी होती ही नहीं है आत्मा से वहाँ तो शरीर से होती आत्मा को तो मानते नहीं न वो आपको मालूम है वो मानते नहीं कि आत्मा कोई चीज है वो तो कहते हैं शरीर है और शरीर का आनंद है मिले तो ठीक नहीं मिले तो जैराम जी किया लग लग फिर दूसरे को ले लो फिर तीसरे को ले लो तो जिन देशों में इस्तरी पुरुशों के बीसियों संबंद बनते हैं वहाँ पर Mr. and Mrs. शब्द उपजे और इनका अर्थ क्या है Mrs. का मतलब होता है धर्म पत्नी को छोड़ कर कोई भी वो इस्तरी जिसके साथ आप रात बिस्तर में बिता सकते हैं तालीमत बजाईए ऐसा और Mr. का माने वो पुरुश जो पती को छोड़ कर है जिसके साथ आप बिस्तर में रात बिता सकती हैं यह है Mr. and Mrs. यहाँ धर्म पत्नी जो अगनी को साक्षी मानकर आपके घर में आईए आप उसको Mrs. बनाने में लग गए अकल नहीं है कुछ समझ नहीं है हमको एक बहुत खराब शब्द अंग्रेजी का जो किसी भाषा में नहीं है हो भी नहीं सकता मैडम जानते हैं मैडम का अरत क्या यूरोप में और इंग्लेंड में विश्व शुरूप से वैश्या घर को चलाने वाली जो मुखिस अंचालिका होती है उसको मैडम कहते है रंडी घर को चलाने वाली जो मुखिस अंचालिका है उसको मैडम कहते है और यहां हमारी सम्मान जनक मा बहन बेटियों को मैडम मैडम बोल के हम कहते रहते अकल नहीं है, समझ नहीं और मा बहन बेटियां भी कहती है मैडम बोलो मुझे समझ तो लो पहले कि मैडम का अर्थ क्या है ये अधिकच्रा ग्यान हमारा अंग्रेजी अगर ठीक से जानी होती समझी होती, पड़ी होती अंग्रेजी का इतिहास पढ़ा होता व्यवस्था है, उसमें से वो शब्द पैदा होते है एक शब्द आया फादर इन लो और दूसरा मदर इन लो ये ससुर नहीं होता, वो कोई दूसरी चीज़ है उनके आपको मालूम है शादी वहां कॉंट्रेक्ट है आत्माओं का संबंद नहीं है और हर कॉंट्रेक्ट कानून से बना हुआ होता है इसलिए फादर इन लो है इसलिए मदर इन लो है इसलिए ब्रदर इन लो है इसलिए सिस्टर इन लो है क्योंकि ये सब कॉंट्रेक्ट से बने हुए है और contract law से बना हुआ है भारत में ये नहीं है हमारे यहां तो ससूर और सास माता पिता के समान है आत्मा से हमारा बंदन है हम मूर्खों के मूर्ख father in law बताते रहते हैं ये ससूर है father in law जीप भटती है हमारी ससूर कहने में और father in law कहने में गर्व मूर्खों के मूर्ख है सच में मेरा यही कहना है अंग्रेजी इस्तेमाल करो तो पूरी तरह से जान लो समझ लो फिर इस्तेमाल करो तो अपनी मूर्खता पे हसी तो नहीं आए कम से कम मूर्खता करो तो समझ के करो और जब समझ नहीं है तो फसना क्यों उसमें? कुछ ऐसे मूर्खता की चीज़ें हैं अंग्रेजी में P.O.T. Put Beauty But और अगर Beauty But तो P.O.T. Put C.O.T. Cut Beauty But तो P.O.T. Put क्यों नहीं होना चाहिए? बताए हूं मुझे और अगर P.O.T. Put तो Beauty But और C.O.T. Put क्यों नहीं होना चाहिए? कोई उत्तर नहीं है एक अंग्रेजी का शब्द है Chemistry तो C.H.E.M.I.S.T.R.Y. Chemistry ठीक है? तो यहां क्या है? C.H.K. है तो चोपड़ा में? C.H.O.P.A.R.A. चोपड़ा में तो कोपड़ा होना चाहिए? अगर Chemistry में Chemistry हो सकता है तो चोपड़ा में कोपड़ा क्यों नहीं होना चाहिए? और कोपड़ा का चोपड़ा हो रहा है तो Chemistry का Chemistry क्यों नहीं होना चाहिए? कुछ जवाब नहीं है कहीं सी का है? कहीं सी चाह हो जाता है? कहीं सी साह हो जाता है? कुछ अता ही पता नहीं है? कहां सा, कहां का, कहां चाह? हमारी संस्कृत में तो नहीं होता कहीं में हिंदी में भी नहीं होता है ये अदकच्रे अंग्रेजी पढ़े लिखे लोग क्या सिखाते हैं अपने बच्चों को वो सिखाते हैं मैं किसी के घर में खुषता हूँ ये अक्सर मेरे साथ होता है बेटा अंकल आई है जराफ पोईम तो सुनाओ तो मैं बाया ये अंकल कौन है मैं चाचा हो सकता हूँ मामा हो सकता हूँ ताउ हो सकता हूँ फूफा हो सकता हूँ मौसा हो सकता हूँ कुछ भी हो सकता हूँ ये अंकल कहां से हो गया मुझे तो समझ में नहीं आता अंकल है कौन चाचा, मामा, काका, मोसा, फूफा हमारे हाँ तो निश्चित शब्द है ना और किसी के भी घर में गुसो मामा हो जाओ तो कितना अच्छा नहीं तो चाचा हो जाओ ये अंकल होने की जरूरत क्या है वो अपने बच्चों को कहते हैं अंकल आये है तो फिर वो सुधारत है अच्छा वही चाचा कहल वाएंगे मामा कहल फिर वो कहते हैं पोईम सुनाओ कविता नहीं पोईम सुनाओ अब कविता और पोईम में जमीन आसमान का अंतर है वो बताता हूं अंतर क्या वो बच्चा tape recorder की तरह से चालू हो जाता है rain rain go away come again another day little baby wants to play अब बच्चे को पूछता हूं तुमको मालूम है इसका अर्थ क्या है rain rain go away come again another day कहता मालूम नहीं किसने सिखाई मम्मा ने सिखाई मम्मा को पूछा अर्थ मालूम है rain rain go away नहीं मालूम किसने सिखाई उनके टीचर ने सिखाई टीचर को पूछो rain rain go away अर्थ मालूम नहीं है भेडिया धसान लगा रखा है रटा रहे हैं रटा रहे हैं फिर बच्चे को जब मैं समझाता हूँ देखो इसका अर्थ है बारिश बारिश तुम चली जाओ मत आओ क्योंकि मुझे खेलना है अब बारिश चली जाए वो यहां ना आए और ये ईश्वर से प्रार्थना के रूप में बच्चा कहे और करुडों बच्चे ये कहें ईश्वर ने सुन ली तो बारिश को बुला लिया वापस क्योंकि सब बच्चे कह रहे हैं रेन रेन गोवे भाग जाओ बारिश तो तो इश्वर ने कहा चलो ठीक है बुला लो वापस तो बारिश तो होगी नहीं खेत में पानी तो आएगा नहीं तो अन तो पैदा होगा नहीं तो खाएंगे क्या रेन रेन गोवे खा के पेट भरेगा हम नूर्खों को ये पता नहीं है कि हिंदुस्तान में 14 करोड हेक्टेयर जमीन पर जहां खेती होती है उसमें से 5 करोड हेक्टेयर जमीन पर ही पानी की व्यवस्था है 9 करोड हेक्टेर जमीन की खेती तो बारिश की ताकत पर होती है जिस देश की 60 प्रतिशत खेती बारिश पर होती हो वहां के बच्चे ये गाएं rain rain go away come again another day महा मूर्खता की ये हद है फिर उन बच्चों को मैं कहता हूँ कि ये है पोईम जो आई है इंग्लेंड से क्योंकि इंग्लेंड में बारिश कभी भी होती है मौसम का भरोसा नहीं इंग्लेंड में कहते हैं तीन डबलू है जिनका कोई भरोसा नहीं weather कोई भरोसा नहीं wife कोई भरोसा नहीं आज है कल नहीं है हाँ, बिल्कुल भरोसा नहीं है wife का, weather का भरोसा नहीं और work, काम का भरोसा नहीं 20 साल आप किसी कंपणी में काम कर रहे हैं कल आपको pink slip देंगे और कहेंगे जी जले जाओ हमारे हैं ऐसा नहीं है हमारे हैं तो weather एकदम पक्का है, भरोसा है बारिश का सीजन है तब ही बारिश होगी ठंड में तो ठंड होगी गर्मी में गर्मी ही होगी ये भारत में नहीं हो सकता और वाइफ तो इतनी पक्की है इस देश में कि एक जनम नहीं साथ साथ जनम तक का बंदन है तो हमको ये अंग्रेजियत में जाने की ज़रूरत नहीं है फिर आप बोलेंगे जी भारत के बच्चों को क्या सिखाना चाहिए कविता सिखाईए आपको एक मैं मराठी कविता बताता हूँ बहुत सुंदर कविता है ये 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 पाउसा तुला देतो पैसा पैसा जाला खोटा पाउसाला मोठा ये है भारतिय कविता बच्चे क्या कह रहे हैं बारिश बारिश तुम जल्दी आओ ये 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 मने जल्दी जल्दी आओ ये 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 पाउसा तुला देतो पैसा देने को तैयार है बच्चा तुम आ जाओ एक बार हम बारिश को बुलाने वाले देश के लोग हैं क्योंकि 60% उत्पादन बारिश की ताकत पर होता है तो यहां के जमीन से जो कविता फूटेगी वो येरे येरे पाउसा ही होगी इंग्लेंड की जमीन से जो कविता फूटेगी वो रेन रेन गुवे होगी हर सब्विता की कविताएं अलग होती है हर संस्कृती के वाक्य अलग होते है सूपत अलग होते है ये समझने की जरूरत है अंग्रेजियत में ये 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 पाउसा नहीं मिलेगा तो भारतियता में आईए इस अंग्रेजी का पिंड छोड़िये आप दुनिया वर में बोलते फिरते अंग्रेजी अंतराश्वी भाषा बिलकुल नहीं है 200 देश हैं मात्र 14 देशों में अंग्रेजी चलती है और उनी देशों में अंग्रेजी है जो अंग्रेजों के गुलाम है भारत, पाकिस्तान, बंग्लादेश, औस्टेलिया, न्यूजिलेंड, कनाड़ा, वेस्ट इंडीज, फिर साउथ अफरीका, फिर स्कॉटलेंड, फिर आईरलेंड ये सब अंग्रेजों के गुलाम हैं इसलिए अंग्रेजी बोलते है जो देश गुलाम नहीं हुए, वहां अंग्रेजी नहीं है मैं तो आपको एक रहस्य की बात बताता हूँ दुनिया की सबसे बड़ी संस्था युनाइटेड नेशन्स में अंग्रेजी नहीं चलती वहां फ्रेंच चलती है, अंग्रेजी में भाशा अंतर करते है एक बार मैंने एक अधिकारी को पूछा, युएन अधिकारी को कि आप अंग्रेजी में काम क्यों नहीं करते हैं, उन्होंने का वो कोई भाशा है मैं पूछा मतलब उन्होंने का सबसे बड़ी भाशा है दुनिया की जिसका अपना व्याकरण नहीं है जिसकी अपने शब्द नहीं है सब नकल करके घेर बटोर के इकठा किया तो फिर मैंने का आप फ्रेंच में काम क्यों करते हैं तो उसने इतना सुन्दर जवाब दिया जो आपको भी पसंद आएगा उसने का फ्रेंच बहुत वैग्यानिक भाषा है मैं बोला इसकी वैग्यानिकता क्या है तो उसने का इसमें धातु रूप अलग होता है शब्द रूप अलग होता है मैं बूचा ये कहां से आया है उसने का संस्कृत मैं से आया है क्योंकि दुनिया में एक ही भाषा है संस्कृत जिसके धातुरूप जिसके शब्दूरूप और आप जानते कितनी विशेश भाषा है कि आपकी क्रिया बदलती रहती है हर छण आपके संग्या के हिसाब से मैं जाता हूँ वे जाते हैं तुम जाते हो तीनों में ही अलग किसी भाषा में नहीं होता इसलिए जब इतनी अच्छी भाषा अपने पास है संस्कृत और अब सब वैग्यानिक कहने लगे हैं कि सबसे जादा वैग्यानिकता संस्कृत में है शब्दों की संख्या संस्कृत में तो क्यों अपनी संस्कृत को क्यों ना अपना है हिंदी को क्यों ना अपना है मराटी, तेलगू, तमिल, कन्नर, मलियालम को क्यों ना अपना है इस देश में क्यों विदेशी भाशा का मोह करें इस मोह को तो छोड़ना पड़ेगा और इसको तो खतम करना ही पड़ेगा भाशा को हमारे देश में वैसे ही तै करने की जरूरत है जैसे अंग्रेजों के साथ हमने तै किया था अंग्रेज रहें तो ठीक है अंग्रेजी थी अब अंग्रेज गए तो अंग्रेजी को विदा करना ही है और जिस दिन अंग्रेजी विदा होगी उस दिन इस देश में एक नई करांती होगी आप जानते हैं क्या होगा इस देश के करोणों विद्यार्थी जो गणित में अच्छे हैं बहुत एक शास्त्र में अच्छे है रसाइन शास्त्र में अच्छे है अर्थ शास्त्र में अच्छे है इतिहास में अच्छे है सब विश्यों में पारंगत हैं लेकिन अंग्रेजी में फेल होते हैं तो उनकी जिंदगी रुक जाती है सिर्फ इसलिए कि अंग्रेजी में फेल हो गए मैं ये बात अपने आप से कहना चाहता हूँ और आप से कि उनको अंग्रेजी में ही फेल होना चाहिए क्योंकि वो उनकी भाषा नहीं है विदेशी है कौन सा अंग्रेज है जो हिंदी में पास होके दिखा सकता है आप ले आए और कौन से अंग्रेज परिवार के लोग हैं जो मार मार के अपने बच्चों को हिंदी सिखाते हों ले आए हम मार मार के अपने बच्चों को अंग्रेजी क्यों सिखा रहे हैं और अंग्रेजी में फेल हो रहे हैं कि जो विदेशी भाषा में फेल हो गया, वो जिन्दगी में फेल हो जाता है, वो कहीं भी पास नहीं हो पाता है, पूरा जिन्दगी भर वो दर्द सहता रहता है, अंग्रेजी का. मैंने देखा इस देश के बहुत विद्यार्थियों को, जो अंग्रेजी में लिख नहीं सकते, पढ़ नहीं सकते, बोल नहीं सकते, वो लिखते पढ़ते बोलते हैं मात्र भाषा में, फिर उसका भाषांतर करते हैं विदेशी भाषा में, उनकी जिंदगी का छे गुना जादा समय इसी भाषांतर में निकल जाता है, फिर परिणाम क्या होता है दो तीन साल में जो इंजिनिरिंग होना चाहिए वो साड़े पांच साल में होता है छे साल में होता है साथ साल में देड़ दो साल में जो मेडिकल की पड़ाई होनी चाहिए वो पांच साथ साल खिच जाती है भाशा को बदल दीजिए मात्र भाशा ले आईए सारी इंजिनिरिंग और मेडिकल की पढ़ाई डेड़ दो साल में ही हो जाएगी चार्टेड एकाउंटेंसी की पढ़ाई छे-ाठ महीने में हो जाएगी मैनेजमेंट की पढ़ाई दो-तीन महीने में हो जाएगी और एक दिन मैंने मेरे उपर यह करके देखा कि पहली कक्षा से 12 तक में अंग्रे जी हटा दूँ हर जगे से तो 12 साल मैं जितना मैंने सीखा मैं 2 साल मैं वो सब सीख सकता हूं दस साल अपनी जिंदगी के बचा सकता हूं दूसरे काम में लगा सकता करोणों विद्यारती वंचित हैं इस देश में वो सिर्फ अंग्रेजी के कारण हमें इसको हटाना है मात्र भाषा के आधार पर सिक्षण व्यवस्था को लाना है इसके लिए भारत स्वाविमान अभियान है और ऐसे कुल हम 60-65 काम करना चाहते हैं इस देश में छोटे बड़े कुल मिलाकर इस व्यवस्था को सुधारने के इनी सब कामों के लिए भारत स्वाविमान बनाया है एक और काम हम करना चाहते हैं कि इस्ट इंडिया कंपनी आई थे लूटने के लिए अब आज़ादी के 62 साल में 5000 विदेशी कंपनी आगई लूटने के लिए पेपसी कोला, कोका कोला, कॉलगेट, पामोले, प्रॉक्टर एंड गेंबल, रेकिट एंड कोलमेन ये सब विदेशी कंपनी ये ऐसे ही लूट रही है एक बार स्वदेशी आंदोलन लोकमा ने तिलक में शुरू किया था, मात्मा गांदी ने किया था, विनायक दामुदर सावर करने किया था, अब वही स्वदेशी आंदोलन फिर करना चाहते हैं गांदी जी तिलक और सावर करने किया था येस्ट इंडिया कमपनी के खिलाफ हम वो करना चाहते हैं पैपसी कोका कोला जैसी 5000 कमपनियों के खिलाफ उसमें आपका हमें सक्रिय सहीयोग चाहिए आप बोलेंगे क्या गांदी जी तिलक ने लेश को समझाया कि इस्ट इंडिया कमपनी का सामान मत खरीदो ये भाग जाएगी हम भी आपको यही समझाना चाहते हैं कि इन 5000 विदेशी कमपनियों का सामान मत खरीदो ये भी भाग जाएगी पेपसी कोला, कोका कोला, कॉलगेट, हिंडुस्तान, लीवर, प्रॉक्टर ऐन, गैम्बल, रैकिट एन कमपनियों का सामान मत खरीदिये इनके इस्थान पर सिर्फ स्वदेशी सामन खरीदिये, देशी सामन खरीदिये पैसा देश का बचेगा अर्थविय वस्था में ताकत बढ़े मैंने एक दिन हिसाब निकाला कि सारे हिंदुस्तानी लोग पैपसी कोक पीते हैं एक बोतल बारे रुपई की मिलती है सत्तर पैसे में बनती है बारे की वो बेचते हैं एक बोतल पर दस रुपई उनको नेट प्रॉफिट होता है टेक्स देने के बाद साथ सो करोड बोतल उनकी साल में विकती है साथ हजार करोड रुपई वो लूट ले जाते हैं इस तेश से पैपसी कोक का पानी पिला कर और वो पानी 12 रुपई का है 300 मिली लीटर 36 रुपई का हो गया 900 मिली लीटर 40 रुपई का 1 लीटर एक लीटर पानी 40 रुपई का हम पी रहें 20 रुपई लीटर का दूद नहीं पी सकते और अपने को बहुत स्मार्ट समझते और जो पैपसी कोक का पानी पी रहें उसको पीने में मजा नहीं आता नाक में जलन, गले में जलन, पेट में जलन आँखों से आंसू निकलते हैं फिर भी गटागट पीते रहते हैं कुछ लोग कहते हैं कि वो बेस्ट क्वालिटी है क्योंकि अमरीका से आया है उसकी क्वालिटी एक दिन पता की तो पता चला उसमें एसिड मिलाते हैं फॉस्फोरिक एसिड ये वही एसिड है जिससे संडा साफ करने वाला फिनाईल बनाते है हमारे घर में हार्पिक बनता है, फिनाईल बनता है जिस एसिड से बनता है उसी से पेपसी कोग बनता है एक दिन मैंने मेरे घर में परिक्षन किया कि एसिड से अगर हम फिनाईल से और हार्पिक से संडा साफ कर सकते हैं तो पेपसी से भी होना चाहिए क्वालिटी दोनों की एक ही है मैंने करके देखा बहुत अच्छा साफ होता है बहुत अच्छा एक महीने मैंने मेरे टॉइलेट साफ नहीं किया एक बोतल पेपसी कोला लाके स्प्रे किया बीस मिनट के बाद पानी से धोया टॉइलेट पॉट जखा जख सफेद एकदम वाइट एंड वाइट उस दिन से मैंने एक विज्यापन शुरू किया ठंडा मतलब टॉइलेट क्लीनर अब यह पढ़े लिखे एडियट क्लास के लोग इसी टॉइलेट क्लीनर को पीते अकेले नहीं पीते घर में आने वाले महमान को भी पिलाते एक तरफ कहते हैं अतिती देवता होता है देवताओं कोई संडास साफ करने का पानी पिला कुछ अतिती तो ऐसे घर में आते हैं घुसते ही कहते हैं ठंडा लाओ माने टॉइलेट क्लीनर पिलाओ हमको मत पीजे अच्छा नहीं क्वालिटी बहुत खराब मैं आपको सची जानकारी देता हूँ मैं महराष्ट के विधरव एरिया में बहुत दिन रहा वहां कपास की फसल होती है कपास पे कीड़े बहुत लगते हैं कीड़ों को मारने के लिए किसान पेपसी कोक स्प्रे करते हैं और कीड़े मर जाते हैं क्योंकि पेपसी कोक में खतरनाक जहर है क्लोरोपाईरी फॉस एंडोसलफान मेलाथियान डाइक्रोमेट मोनोक्रोटो फॉस जिससे कीड़े मरते हैं फसल के वो पेपसी कोक है मत पीजे इसको तो क्या पीएं गन्ने का रस संत्रे का रस मुसंवी का रस दही की लसी गाय का दूद कुछ भी पीजिये साथ अजार करोड का अगर गन्ने का रस पीने लगें तो करोडों किसानों को इतना पैसा मिलेगा कि वो गन्ना पैदा करने में ही करोड़ पती हो जए तो पैसा देश के किसान को दीजिये ना कि अमेरिका की कमपनी ऐसे ही आप कॉल्गेट क्लोज अप मत खरी दिये ये विदेशी पेस्ट है नाथ साफ करने के लिए जो आप कॉल्गेट क्लोज अप इस्तेमाल करते हैं कितनी लूट है 30 रुपए का 100 ग्राम है 300 रुपए किलो 200 रुपए किलो बादाम है 300 रुपए किलो टूथ पेस्ट है 1500 रुपए किलो घी आता है घाय का 300 रुपए किलो पेस्ट है पढ़े लिखे लोग क्या करते हैं 300 रुपए किलो का पेस्ट रगड़ते हैं और वाश वेशन में थूकते और देर सो रुपई किलो घाए का घी रोटी पे लगा के खाते हैं सस्ती चीज खाते हैं महिंगी चीज थूकते हैं कहते हैं हम बहुत स्मार्ट मैं कहता हूँ और स्मार्ट बनो कहते हैं क्या करें मैं कहता हूँ ये तीन सो रोपई किलो का पेस थूखते क्यों हूँ इसी को रोटी पे लगा लगा के खा लो क्योंकि घी से महनगा है ये मुर्खता मत करिये कॉल गेट प्लोजब की बन करिये इसको आप बोलेंगे दात कैसे साफ करें नीम का दातुन, बबूल का दातुन, टैक्स फ्री, कॉस्ट फ्री साइड इफेक्ट नहीं है, एक्सपाइरी डेट नहीं गली गाओं गाओं मिलता है जो दातुन नहीं कर सकते हैं तो दंत मंजन करिये हमारे पतेंजली योगपीठ का दंत मंजन ले लीजे दिवे दंत मंजन, उसको खरी देंगे तो पैसा हमारे ट्रस्ट में आएगा और हमारे इस भारस वाईमान के काम में लग जाएगा, ये कॉल गेट क्लोज अप का पैसा तो अमेरिका जाएगा, बंद करिये उसको दंत मंजन घर में बना लीजे, थोड़ा नमक, थोड़ा तेल बस और थोड़ी हल्दी, तीनों मिला के दाथ पे गिस लीजे दंत मंजन, ये विदेशी फालतू में साबुन मत करी दिये लक्स लाइव बॉय लेरिल रेक्सोना, मुझे तो ये दुख होता है 40 रुपए का 100 ग्राम एक साबुन आता है, इस देश में डफ 400 रुपए किलो, और लोग नहाते हैं, और पानी में बहाते हैं उसको 400 रुपए किलो, 2500 रुपए किलो बादाम नहीं खा रहे हैं, 400 रुपए किलो साबुन रगड रहे क्यों फाल तू पैसा खर्च कर आप बोलेंगे नहाई कैसे चने के आठे से नहाईए बेसन से मुलतानी मिट्टी से नहाईए दूद से नहाईए हमारे देश में महाशिव रात्री आती है तो शंकर जी को दूद से नहलाते हैं कि नहीं तो भगवान नहा सकते हैं तो भगत क्यों नहा सकते दूद से और जब बुजर्गों के पाउं छुओ तो एक ही आशिरवात देते हैं दूदों नहाओ पूतों फलो कुछ तो मानो बुजर्गों की दूद से नहाओ कोई बुजर्ग ये नहीं कहता लक्स लगाओ पूतों फलो लाइफ बॉई लगाओ पुत्रियां फलो सब कहते हैं दूदों नहाओ पूतों फलो दूद से नहाओ थमादों नहाने लगाएं तो बिक्री दूद की बढ़ेगी मुनाफा केसानों को मिलेगा पैसा देश का बचेगा गाए बेल जादा पालने पड़ेंगे तो गोबर और मूत्र जादा होगा तो खेतों में भी वो डल पाएगा तो यूरिया डियेपी भी बंद हो जाएगा लाखों करोड का खर्चा बच जाएगा देश दूट से ना है और दाड़ी भी दूट से बनाई है शेव करते हैं ना दूट से थोड़ा दूट ले लिजए लगाईए रेजर चलाईए बहुत क्लीन शेव बनती है मैं पंदरे साल से करता हूँ चार फाइदे हैं पहला फाइदा दूट लगाओ चिकना हो जाता है चेहरा तो रेजर बहुत आसानी से चलता है तो बलेड जादा दिन काम करता है दूसरा फाइदा दूट लगाओ तो दूट गंदगी निकाल देता है आपको मालू मैं दूट बेस्ट क्वालिटी क्लिंसिंग एजेंट है बड़े ब्यूटी पॉरलर्स में मिल्क क्लिंसिंग ही होता है पांसो रुपई में करते हैं मैं फोकट में बता रहा हूँ आपको दूट लगाओ तो गंदगी निकलती है चेहरा साफ होता है तो कील मुहासे नहीं होते और दूट लगाओ चेहरा साफ हो तो चेहरा चमकता है फोकट में स्मार्ट बनने का रास्ता बता रहा हूँ आपको कल से शुरू कर दो, दूद से दाड़ी बनाओ, दूद से नहाओ और फाइदा हो तो पडोसियों को बताओ सारे देश में ये हमें फैशन बनाना है जिन्दगी को थोड़ा बदलो कपड़े पहनने हैं तो सूधी पहनो, खादी के पहनो जूते चपल खरीदने हैं तो मोची से खरीदो बाटा का मत खरीदना, बहुत लूट खोर कमपनी बाटा क्या करता है? आगरे में जूता बनवाता है आपको चल के दिखा देता हूँ कहीं दूर से नहीं, आगरे से बनवाता है सौ रुपए का जूता और मोहर लगाता है छेसो निन्यानवे रुपए पंचानवे पैसे आपको लगता है यह तो बड़े इमान दा रहे हैं साथ सो रुपए नहीं लेते हैं, वो लूट लेते हैं आपको छे गुना, सौ रुपए का जूता है वो तो अपने मोची से खरीद लो मोचीओं को रोजगार मिल जाएगा बाटा को पैसे क्यों दे रहे हैं तुमाने विदेशी माल बिलकुल खरीदना बन कर दोआ स्वदेशी खरीदो, स्वदेशी बनो आप पूछोगे पता कैसे चलेगा एक पुस्तक हमने बनाई है उसका नाम है जीवन दर्शन, परम पूझी ने स्वामी राम देव जी ने खुद लिखा है उस पुस्तक में पीछे के चार पन्ने पे यही जानकारी है क्या सामन स्वदेशी, क्या विदेशी सूची है, क्या वस्तू स्वदेशी क्या विदेशी उसको सम्हाल के रखो, बाजार जब भी आप जाओ, तो यह सूची देखकर जाओ, और स्वदेशी सामान ही लेके आओ, अपने जीवन में एक संकल्प ले लो, कि हम भारतिये हैं, तो भारतिये भाषाओं का ही उपयोग करेंगे हम भारतिये हैं, तो भारतिये भोजन का ही उपयोग करेंगे हम भारतिये हैं, तो भारतिये औशदियों का ही उपयोग करेंगे जो भी होगा, हम भारतिये, भाषा, भूशा भोजन, भेशज सब कुछ भारतिये होगा चले गए, महात्मा गांदी चले गए, सावर कर चले गए वही आंदोलन अब हमें फिर जिन्दा करना है इसके लिए ये भारस्वाविमान है तो आप सब इसमें हमारा सहयोग करेंगे, ऐसी में विनम रपेक्षा लेके आया, एक तो आप हमारे सबस्य बनिये भारस्वाविमान के हमको इस समय सबस्यों की बहुत जरूरत है संख्या बढ़ाना है सबसे बड़ा काप पांच करोड लोग हमें एकठे करने है हमारी पार्टियों के पास चार करोड लोग हैं, हम जिस दिन पांच करोड हो जाएंगे, हम जो बहुत सरल है, एक फॉर्म बनाया गया है, वो आप ले लीजे उसको भर के दे दीजे साधरन लोग जो सदसे बनेंगे उनको 51 रुपए उसका दानराशी है, और जो विशेश बनेंगे वो 1100 रुपए है ये दानराशी हमारे भारस्वाविमान ट्रस्ट में जाएगी, इसका एक पैसा भी किसी के व्यक्तिगत कारी के लिए खर्च नहीं होता सारा देश के कारी के लिए पैसा खर्च हो रहा है तो आप धन देंगे हमारे ट्रस्ट के कामा है और स्वदेशी वस्तुओं का उप्योग करेंगे तो देश को स्वदेशी बनाना है खुद को स्वावलंबी बनाना है देश को भी स्वावलंबी बनाना है और संपूर्ण स्वतंतरता और सुराजिस देश में लाना है जो अभी तक आया नहीं है इनी उद्देश्यों की पूर्ती के लिए हम सब प्रयास करें एक साथ मिलकर इश्वर हमारे प्रयासों को जरूर कामियाब करेंगे क्योंकि जो अपनी मदद करते हैं इश्वर उनकी मदद जरूर करते हैं जो खुद खड़े होते हैं इश्वर उनको जरूर मदद करते हैं खड़ा करवाने में और मुझे ऐसा लग रहा है कि आने वाला समय कुछ ईश्वर की योजना का हिस्सा है कि ऐसी शक्तियां इकट्थी हो रही है एक सन्यासी को क्या जरूरत थी ये सब करने की वो तो योग प्राणायाम में अपने लगे हुए थे उनको लगता है कि नहीं देश भी अच्छा होना चाहिए योग प्राणायाम से हम अच्छे हो जाएं फिर देश को भी अच्छा बनाना है फिर उनके साथ दूसरे लोग जुड़ना शुरू हो गए अभी सब्तर से जादा संगठन है जिनोंने भारत स्वागिमान को पूरी तरह से अपना सहयोग देने का संकल व्यक्त किया थोड़े दिन में वो सो हो जाएंगे डेल सो हो जाएंगे संख्या बढ़ती जाएगी आप भी इसमें आजाएए तो आपकी आत्मा को भी थोड़ा संतोश होगा मेरा तो आपसे विनमरता पूरवक एक ही कहना है कि आप हमारे साथ आजाएंगे हम ये काम थोड़ा जल्दी होगा आप आग जाएंगे तो गर्व से आप कह पाएंगे कि जब भारत स्वाइवमान का अभ्यान चला था तो हम भी इसमें शामिल थे जैसे हम आज गर्व से कहते हैं मेरे दादा जी उनीस सो बैालीस की लडाई में जेल गए थे छाती चोड़ी करके बोलते हैं न ऐसे ही आपके बच्चे बोलेंगे कि मेरे मामा माता पिता भी भारत स्वाइवमान के अभ्यान में शामिल थे और जो शामिल नहीं हुए तो आपके ही बच्चे आपको गालिया देंगे और आप जवाब नहीं दे पाएंगे कोई गम नहीं है क्योंकि हमें मालूम है जीत हमारी होने वाली है सार्थकता हम लाने वाले हैं सफलता हमको मिलने वाले हैं ये बोलकर मैं आपका आभार व्यक्त करता हूँ धन्यवाद देता हूँ आपने बड़े ध्यान और शांती से सुना एक छोटी सी जानकरी देना चाहता हूँ कि सदस्य बनने के लिए फॉर्म यहां मौजूद है हमारी इस्थानी पतंजली समीती के पास ले लीजे भरपूर हैं कोई कमी नहीं है जीवन दर्शन पुस्तक भरपूर हैं वो ले लीजे कोई कमी नहीं है स्टॉल भी है तो वहां से भी मिल जाएंगे और ये स्वदेशी विदेशी का सूची पत्रक निकाल के घर में समाल के रखिए बाजार से सभी सामन स्वदेशी लेके आईए जो कुछ मैंने बोला है इस विशे पर अगर बार बार कुछ और सुनना हो मेरे विचारों को इनी सूचनाओं को तो इसकी कुछ सीडी बनाई है MP3 फॉर्मेट में है आप इस तरह बाहर जाएंगे तो मेरा एक सहयोगी है उसके पास है आप एक दो दो चार सीडीयां ले लीजे उसकी हजारों कॉपियां करवा लीजे मेरा कोई कॉपी राइट किसी सीडी पर नहीं है सब को कॉपी करने का कम्प्लीट राइट है क्योंकि मैं मानता हूँ ग्यान पर किसी का अधिकार नहीं है मैंने कहीं से ग्यान लिया आपको दिया आपने मुझ से लिया किसी और को दिया तो उसकी हजारों कौपी करकर के घरगर बटवा दीजे ये विचार जितनी तेजी से और जितनी जल्दी घरों में पहुंचेगा उतनी ही जल्दी भारत स्वाविमान का भियान और हमारा प्रयास सफल और सार्थक होगा ये कहकर आप सब काभार बहुत बहुत धन्यवाद